आज मैं आपसे एक बहुत महतुपूर्ण विशय पर बात करना चाहता हूँ समवाद करना चाहता हूँ और वो विशय है दुनिया को भारत की देन विश्व को भारत की देन भारत ने अब तक दुनिया को क्या क्या दिया है भारत के द्वारा दुनिया में क्या-क्या आया है ग्यान के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है नीतियों के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है व्यवस्थाओं के इस तर पर हमने दुनिया को क्या दिया है ऐसे कुछ विश्यों पर मैं आज आप से बात करूँगा बहुत सारी रोचक जानकरियां आपके सामने प्रस्तुत करने की कोशिश करूँगा कई जानकरियां आपके सामने ऐसी आएंगी जो आपने पहले सुनी नहीं होगी किसी ने आपको बताया नहीं होगा चर्चा भी शायद आपके बीच में नहीं हुई होगी मेरी आपसे एक विनम्र प्रार्थना है वो ये कि आज जो जानकारियां आपको ऐसी लगें कि आपने पहले कभी नहीं सुना या पहले कभी उसके बारे में नहीं जाना किसी ने आपको उसके बारे में नहीं बताया तो इन जानकारियों को आप यहां से लोटने के बाद अधिक से अधिक लोगों को बताएं ताकि उनका अग्यान इस माध्यम से हम दूर कर सकें जो भारत स्वाभिमान का माध्यम है मैं सबसे पहले बात शुरू करना चाहता हूँ आज के व्याख्यान में वो यहां से के हम सभी विद्यार्थी रहे हैं और अपने जीवन में पढ़ाई करके निकले सबी ने प्राथमी किस तर पर, माध्यमी किस तर पर, फिर उच्च कछाओं किस तर पर काफी कुछ पढ़ा लिखा है लेकिन हमारे मन में बच्छपन से जो एक बात गुसाई जाती है, बिठाई जाती है, या पढ़ाई जाती है वो ये कि दुनिया में भारत सबसे ज़्यादा पिछड़ा हुआ देश रहा फिर पढ़ाया जाता है बताया जाता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब देश भारत रहा फिर बताया और पढ़ाया जाता है कि दुनिया को कभी कुछ भारत ने नहीं दिया भारत को दुनिया के देशों ने बहुत कुछ दिया हमको बताया और पढ़ाया जाता है कि अगर अंग्रेज नहीं आते तो इस भारत में कुछ नहीं होता अंग्रेज नहीं आते तो सिक्षा नहीं होती अंग्रेज नहीं आते तो विग्यान नहीं आता अंग्रेज नहीं आते तो तक्नीकी नहीं आती अंग्रेज नहीं आते तो रेल नहीं आती अंग्रेज नहीं आते तो हवाई जाज नहीं होता ऐसी ऐसी बाते हम बच्छपन से पढ़ते आते हैं सुनते आते हैं और आपस में चर्चाएं भी करते रहते हैं और मुझे सबसे ज़्यादा दुख और दुरुभा की इस बात का लगता है कि हमारे अध्यापक हमको ये सब पढ़ाते है गुरु हमारे जो आज के वरतमान में हैं अब गुरु तो कम हो गए हैं सिक्षक जादा रह गए हैं तो बरतमान में जो हमारे सिक्षक हैं अध्यापक हैं वही हमको ये सब पढ़ाते हैं और बताते हैं इस तरीके से कि दिबाग में घुसा देते हैं फिर उसका निकलना मुश्किल हो जाता है आपने एक मनो विज्ञान की बात सुनी होगी दुनिया में बार-बार कही जाती है क एक जूट को जब बार-बार बोला जाता है बार-बार बोला जाता है तो थोड़े दिन वो जूट सुनते सुनते सच लगने लगता तो भारत के बारे में पिछले कम से कम ढ़ाई 300 वर्शों से एक जूट पूरी दुनिया में बोला जा रहा है कि भारत एक गरीब देश भा भारत एक अवेग्यानिक देश भारत एक ऐसा देश जहां विग्यान नहीं जहां तक्नीकी नहीं जहां गणित नहीं जहां बहुतिक शास्त्र नहीं जहां रसाइन शास्त्र नहीं कुछ भी नहीं भारत एक ऐसा देश जो हर समय दूसरों पर निरवर भारत एक ऐसा देश जो अपनी सब्विता और संस्कृती में गौरव करने लाइक कुछ नहीं और जो कुछ गौरव करने लाइक है वो पाखंड है जो कुछ गौरव गर्व करने लाइक है वो अवेग्यानिक है उसका कोई वेग्यानिक आधार नहीं उसका कोई तारिकिक आधार नहीं इसी तरह की बातें पढ़ते पढ़ते सुनते हम सब बड़े हुए और हमारे सिक्षकों को जब हम ये प्रश्न करते हैं कि आप ये सब हमें क्यों पढ़ाते हैं तो कहते हम को किसी ने ऐसे ही पढ़ाया है तो हम तुम को पढ़ाते हैं तो हमारे सिक्षकों के जो सिक्षक रहे हैं उन्होंने भी ऐसे ही पढ़ाया है और मुझे इस बात की सबसे ज़्यादा कोफ्त तब होती है कि एक साधरन आदमी भारत के बारे में जब ये कहता है कि हमारे पास ग्यान नहीं, हमारे पास तकनीकी नहीं, हमारे पास विग्यान नहीं, हमारे पास अर्थशास्त नहीं, धन नहीं, कुछ नहीं हम तो हमेशा से पिछड़े गरीब देश है तो सामन आदमी की बात को तो छमा किया जा सकता है लेकिन जब भारत का प्रधान मंत्री ये कहने लगे तो दिल को बहुत चोट पहुचती है हमारे देश के कई प्रधान मंत्रियों के मुह से मैंने ये सुना कि भारत हमेशा से गरीब देश है तकनीकी यहां नहीं रही विग्यान यहां नहीं रही सिक्षा यहां नहीं रही जो कुछ भी हमारे पास है वो सब अंग्रेजों की देन है भारत के बारे में सारी दुनिया में हमारे प्रधान मंतरियों ने बोला है सपेरों का देश, लुटेरों का देश अंधेरे का देश, ठगों का देश डकेतों का देश इस तरह की बातें सारी दुनिया में भारत के बारे में प्रचारित हुए है गडरियों का देश ऐसे ऐसे बात हमारे देश के बारे में दुनिया के लोगों के सामने आए है कि शर्म आती है कई बार अपना जी करता है कि क्या करें हमारे बरतमान प्रधान मंत्री के द्भारा लंडन के आकसफोर्ड हॉल में दिये गए भाशन की याद दिलाना चाहता हूँ जो उन्होंने आकसफोर्ड इनिवर्सिटी में दिया जब उनको डॉक्टरेट की मानध उपादी दी जारही थी और उन्होंने यही कहा कि हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं जो अंग्रेज भारत में नहीं आते तो हमको तो ना विज्ञान पता था ना तकनीकी पता थी ना हमारी सिख्षा व्यवस्था कोई होती ना हमारे पास कोई अर्थ व्यवस्था होती ना हमारे पास कोई करशी करते रहे कि अंग्रेजों का आना भारत के लिए बरदान था अगर अंग्रेज नहीं आते तो हम तो आज भी अंधेरे में डूबे ही रहते अब ये जो बरतमान प्रदान मंत्री का बयान है वैसा ही बयान हमारे प्रथम प्रथम प्रधान मंत्री ने भी कई बार हमारी संसद में दिया अपनी संसद में कहा भारत के प्रथम प्रथम प्रधान मंत्री ने कि अगर अंग्रेजों का भारत के साथ संयोग नहीं होता तो भारत तो हमेशा अंदकार और अंधेरों में डूबा हुआ देश ही रहता इसलिए भारत को विकास कराना है तो अंग्रेजों जैसा बनाना है भारत को आगे बढ़ाना है तो अंग्रेजों के रास्ते पे ही चल के उसको ले जाना है तकरीबन इसी तरह की बातें भारत के बिभिन्न प्रधान मंतरी कहते रहे शर्म और अफसोस हमारे देश के लोगों को देते रहे दो या तीन प्रधान मंतरीं को छोड़ दिया जाये तो लगबख सभी प्रधान मंतरी इसी मानसिकता के रहे इस देश में पिछले 63 वर्षों एक प्रधान मंत्री थे जिनको भारत की परंपराओं पर बहुत गर्व होता था संस्कृती सब्विता पर बहुत गर्व होता था उनका नाम था श्री लाल भादुर शास्त्री तो जब वो पहली बार प्रधान मंत्री बने तो उनों ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया था इस देश में जो सामन रूप से किसी प्रधान मंत्री के साहस में नहीं होता फैसला उनका ये था कि अमरीका से लाल रंग का गेहू आता था भारत में जिसको अमरीका में जानवर बेनी खाते वो गेहूं हमें खिलाया जाता था श्री शास्त्री जी ने फैसला लिया कि ये गेहूं हमें खाना मनजूर नहीं है क्योंकि अपमांजनक तरीके से आता है और रद्दी है सबसे खराब है और वो गेहूं उन्होंने अमेरिका से लेना बंद कर दिया था उस समय गेहूं का उत्पादन बहुत कम था और उन्होंने इतना बड़ा साहस दिखाया कि हम विदेशों से गेहूं नहीं खाएंगे और नहीं लाएंगे तो कई लोगों ने उनको समझाया कि शास्त्री जी अगर ये गेहूं हम नहीं खाएंगे तो भूखे मर जाएंगे तो इतना कड़ा बयान उन्होंने दिया था कि हमको भूखे मरना मनजूर है लेकिन अपमान जनक शर्तों पर घटिया गेहूं खाना मनजूर है जब ये बात चल रही थी चर्चा चल रही थी तो संसद में भहेंकर बहस होई थी शास्त्री जी के प्रधान मंत्री बनने के बाद जब गेहूं का आयात उन्होंने बन किया अमेरिका से तो संसद में बड़ी बहस होई थी और कई संसदों ने शास्त्री जी को ये कहा कि अगर ये अमेरिका और यूरोप के देश न होते तो हम तो कहीं के न रहते तो शास्त्री जी ने फिर एक कड़ी बात कही थी कि अमेरिका और यूरोप के पास ऐसा कुछ नहीं है जो वो भारत को दे सके हमारे पास ही है जो हम उन्हें दे सकते ये बड़ी बात उन्होंने उस समय कही थी इसी तरह एक और प्रधान मंत्री हुए थे इस देश में उनका नहम था श्री मुरार जी देसाई वो भी बहुत भरे हुए थे कूट कूट कर भारतिय संस्कृति सब्बेता की बातों से और वो कहा करते थे कि दुनिया में सबसे ज़ादा ग्यान अगर किसी देश के पास है तो वो भारत के पास है ये हमारा दुरुभाग ये है कि उस ग्यान को हम दुनिया में इस्थापित करने में पीछे रह गए इसी तरह के एक प्रधानमंत्री और हुए है इस देश में वो बहुत कम समय के लिए रहे चंदरशेखर चार महीने रहे लेकिन वो भी ये कहा करते थे कि यूनान की सबसे पुरानी सब्विताओं से पुरानी सब्विता हमारी रही है यूरोप के पास जो कुछ भी तकनीकी और विग्यान रहा है उससे पहले हमने वो तकनीकी और विग्यान हासिल किया है इसलिए हमें विदेशियों से कुछ लेने की जरूरत नहीं है जरूरत पड़ेगी तो उनको कुछ दे देंगे लेने लाइक हमारे लिए उनके पास कुछ है नहीं तो ऐसी बातें कहने वाले दो तीन प्रधान मंतरियों को छोड़कर लगबग सभी प्रधान मंतरी इस मानसिक्ता के हुए कि भारत के पास कभी कुछ नहीं रहा हमने कभी कुछ दुनिया को दिया नहीं हमने हमेशा दूसरों के सामने हाथ पसार कर भीक मांगी है चाहे ग्यान की हो, चाहे पैसे की हो, चाहे तकनीक की हो जो भी हैं हम दूसरों से लेकर अपने को आगे बढ़ाते रहे ये बहुत बड़ा भ्रहम है, ये बहुत बड़ा मित है ये भ्रहम जितनी जल्दी तूटे इस देश का, उतना ही देश के लिए बहतर है इस द्रश्टी से मैं आज आपके सामने कुछ ऐसे तथे प्रस्तुत करना चाहता हूँ जो हमारे इस भ्रहम को पूरी तरह से तोड़ देंगे और आज के बाद हम में गर्व होगा ये कहते हुए कि भारत के पास ही सब कुछ है वो ग्यान के स्तर पर हो, व्यवस्था के स्तर पर हो, नीतियों के स्तर पर हो, किसी भी स्तर पर हो मैं शुरू आत करता हूँ भारत ने दुनिया को क्या दिया सबसे पहली जो बात हम दुनिया के सामने कह सकते हैं बड़े गर्व से, गौर्व से और सारी दुनिया ने अभी उसको स्वीकार करना भी शुरू कर दिया है फिछले दस बारे वर्षों से खास कर जब से कंप्यूटर आया तब से दुनिया ने कुछ बास्तविक्ताओं को स्वीकार कर लिया उन में से एक वास्तविक्ता को जो दुनिया ने स्विकार किया है वो ये कि सबसे पहली भाशा और सबसे पहली लिपी दुनिया को दी है तो वो भारत में दी है लिपी आप समझते हैं जिसमें भाशा लिखी जाती है और भाशा तो आप जानते हैं तो दुनिया की सबसे पहली भाशा और सबसे पहली लिपी जिसको लिखकर हम व्यक्त कर सकते हैं वो भारत में ही दुनिया को दी है। भाशा हमारी जो सबसे पहली दुनिया में गई है वो संस्कृत है और लिपी जो हमारी दुनिया में सबसे पहली गई है वो देवनागरी है लेकिन भारत में कई ऐसे इतिहासकार हुए हैं जिनका ये कहना है कि देवनागरी लिपी से भी पहले एक लिपी हमने दुनिया को दी है जो आज लुप्त हो गई है हमारी लापरवाही के कारण और वो लिपी ब्राम्मी लिपी रही है ब्रहम्मी लिपी के बारे में सारी दुनिया के वैग्यानिकों ने एक बात जो स्वीकार की है वो ये है कि ब्रहम्मी लिपी उतनी ही पुरानी है जितना पुराना भारत है और भारत के पुराने होने के बारे में परम पुजनी स्वामी जी के मूँसे अभी आपने सुना एक अरब 96 करोड माने लगबग दो अरब साल पहले का ये पूरा हमारा ब्रहमांड है प्रकरती है जिसमें भारत बसता है लगबग उतनी ही पुरानी ब्रहमी लिपी मानी जाते है अब समस्या उत्पन ये हो गई है कि इतनी पुरानी ब्रहमी लिपी को पढ़ने वाले और समझने वाले वैग्यानिकों की संख्या अभी नहीं है बहुत बहुत थोड़े वेग्यानिक रहे हैं जो लिपी वेग्यानिक माने जाते हैं जो वो भाशा को पढ़कर उसका अर्थ समझा सकते हैं तो ब्रहमी लिपी हमारी सबसे पुरानी लिपी है जो दुनिया के देशों को हमने दी और दुनिया के लिपी वेग्यानिक ये मानते हैं कि लिखना अगर दुनिया में सिखाया है किसी देश ने तो वो भारत ने ही सिखाया है क्योंकि भारत के पहले लिखने की कला किसी भी देश को नहीं आती थी भारत ने लिखना सिखाया क्योंकि लिपी का आविश्कार सबसे पहले भारत में हुआ जब आपके पास लिपी होती है तब ही आप लिख सकते हैं पढ़ना और बोलना तो थोड़ा आसान होता है लेकिन लिखना थोड़ा कठिन माना जाता है वो लिपी के प्रभाव से ही होता है तो सबसे पहले लिपी हमारी तो सबसे पहले लिखना हमारे यहां शुरू हुआ और वो लिखना फिर हमारे यहां से चीन में गया चीन ने हमसे लिखना सीखा चीन के जो लिपी वेग्यानिक हुए हैं जो पिछले हजारों साल का अध्यन कर रहे हैं वो इमानदारी से इस बात को स्वीकार करते है कि चीन के वहग्यानिक चीन के रिशी मुनी भारत आये उन्होंने लिपियों का अध्यन किया अध्यन करके चीन में वापस गए और वहां जाकर फिर उन्होंने अपनी लिपियों का अविश्कार किया तो लिखना भारत ने सिखाया पूरी दुनिया को और अगर भाषा आपने दी है पूरी दुनिया को तो दूसरी बात भी कही जा सकती है कि बोलना भी हमने ही सिखाया पूरी दुनिया को लिपी से लिखना आता है भाशा से बोलना आता है भाशा हमारी सबसे पुरानी संस्क्रिप्ट जो सारी दुनिया में हमने दी है दुनिया की जो विशिष्ट भाशाएं मानी जाती है अंग्रेजी को छोड़ कर जैसे जर्मन है, जैसे फ्रेंच है, जैसे डच है, जैसे इटैलियन है, जैसे पोर्चुगीज है, जैसे स्पैनिश है, जैसे रशियन है, जैसे डैनिश है, दुनिया में विशिष्ट भाषाओं में ये मानी जाती है, अंग्रेजी को छोड़ कर, अंग्रेजी विशिष्ट कि सामन भाषाओं में गिंती होती है क्योंकि अंग्रेजी दूसरों की नकल है और जो दूसरी भाषाओं है वो मूल भाषाओं मानी जाती है तो जो मूल भाषाओं मानी जाती है पूरी दुनिया में जर्मन हो, फ्रेंच हो डच हो, इटेलियन हो, रेशियन हो आई तक सुईकार की जा चुकी है कि जर्मन भाषा संस्कृत की देन और जर्मनी के लोग अपने आपको बड़े गर्व से ये कहते हैं कि हम आ रहे हैं माने हम भारतवासियों के ही जैसे हैं हमारे वन्शज भारतवासी रहे हैं जर्मनी की जो हवाई जहाज की सेवा है ना उनकी सबसे बड़ी हवाई सेवा उसका नाम है लुफ्थ हंसा जब लुफ्थ हंसा के बारे में किसी जर्मन को मैंने पूछा कि ये लुफ्थ हंसा क्या शब्द है जर्मनी का शब्द है जर्मन का शब्द है वो वेग्यानिक मुझे हिरानी से देखने लगा कहने लगा ये जर्मन का शब्द नहीं है ये संस्कृत का शब्द है मैं पूछा क्या है तो उसने का लुप्त हंस उसमें से बना लिया लुप्त हंसा लुप्त माने खतम हो गए विलीन हो गए और हंस जानते हैं एक बहुत विशेश किसम का पक्षी जो आज दुनिया में हमें दिखाई नहीं देता एक जमाने में सबसे ज़्यादा ये हंस भारत में ही हुआ करते थे तो उन्हेंने का भारत के संस्कृत में से हमने ये निकाला है लुप्त हंसा हंस जो लुप्त हो गए उनके नाम पर हमारी पूरी एरलाइन चलती है जिसको लुप्त हंसा कहते है पहली बार मुझे पता चला कि जर्मनी की सरकार का संस्कृत के प्रती इतना प्रेम है कि उन्होंने अपनी एरलाइन का नाम ही भारत के शब्दों से बना लिया और आज जर्मनी में सिक्षा में विश्वविद्याले के इस तरकी सिक्षा में संस्कृत की पढ़ाई पर और संस्कृत के शास्त्रों की पढ़ाई पर सबसे ज़्यादा पैसा खर्चो रहा है और जर्मनी दुनिया का भारत के बाहर का पहला देश है जिसने अपनी एक युनिवर्सिटी एक विश्वविद्याले संस्कृत साहित्य के लिए समर्पित किया हुआ है और जर्मनी दुनिया का वो पहला देश है जिसने भारत के बाहर भारत की विद्या को सीखने और सिखाने की परमपरा शुरू किये हमारे जो महरशी चरक हुए जिनोंने चिकित साव व्यवस्था का सबसे पहला से दांत और सारी विद्याएं दुनिया को सिखाई चरक उनके नाम पर जर्मनी की सरकार ने विभाग बनाया है उसका नाम ही है चरको लौजी चरक रिशी के नाम पर चरक लिया और लौजी उसमें उन्होंने लगा दिया अंग्रेजी का तो चरको लौजी विभाग उनका है मने चिकितसा विभाग जर्मनी की सरकार सबसे ज़्यादा भारतिय विद्याओं की जो खोज है उस पर खर्चा कर रही है अंग्रेजी में उसको हम कहते हैं इंडोलाजी इंडोलाजी का माने होता भारती विद्या है तो भारती विद्याओं उपर भारत के बाहर सबसे ज़्यादा शोध अगर हो रही है तो जर्मनी में और जर्मन वेग्यानिकों से जब हम पूछते हैं कि ये सब आप क्यों कर रहे हैं तो कहते हैं वो संस्कृत का कारण है चुकि संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है सबसे पहली भाषा है इसलिए सबसे पुराना और सबसे पहला ग्यान भी इसी में है और ग्यान हमें सीखना है ताकि हम हमारे देश को आगे बढ़ा सके तो सबसे पहली भाशा और सबसे पहली लिपी हमने दुनिया को दी अब संस्कृत के बारे में दो तीन महत्व की बाते हैं जो सारी दुनिया के वेग्यानिक कहते हैं वो मैं आप से शेयर करना चाहता हूँ संस्कृत के बारे में सबसे अच्छी बात जो आज कही जा रही है वो ये कि कम्प्यूटर को चलाने के लिए जिस भाषा का सबसे अच्छा उप्योग हो सकता है वो यही भाषा है संस्कृत computer चलाने के लिए आप जानते हैं कुछ सिभधान तताय किये जाते हैं उनको अंग्रेजी में algorithms कहते हैं जो algorithm सबसे अच्छी बनी है आज तक पूरी दुनिया में वो संस्कृत में ही बनी अंग्रेजी में नहीं बनी आपको सुनकर हिरानी होगी पूरी दुनिया में कम्प्यूटर चलाने वाली सबसे अच्छी अलगॉर्दिम best in the world पूरी दुनिया में सबसे अच्छी अलगॉर्दिम वो संस्कृत में तैयार होई है और थोड़े दिन में संस्कृत की वो अलगॉर्दिम सारी दुनिया पे च्छा जाने वाली है सब वेग्यानिक इस बात को सुईकार कर रहे है कारण जानते हैं क्या वो कहते हैं कि इस भाषा में दो चीजें बहुत महत्तुकी हैं जो दूसरी भाषाओं में नहीं मिलती पहली भाषा की जो विशेष्टा है संस्कृत की वो ये कि इसका जो व्याकरण है वो एकदम पक्का है इतना पक्का है कि लाखों करोडों वर्ष पहले किसी रिशी मुनी ने जो व्याकरण में कह दिया है वो 21 वी शताबदी में भी उतना ही सच है जो लाखो करोडों वर्ष पर हैं महरशी पाननी के जो सूत्र हैं हजारों वर्ष पुराने हैं और हजारों वर्ष पुराने महरशी पाननी के सूत्रों में एक कौमा एक फुल स्टॉप को भी बदलने की जरूरत आज तक किसी को नहीं लगती ये इस भाशा की सबसे बड़ी विशिष्टा है दुनिया की बाकी सबी भाशाओं में बदलाओ होते हैं समय के साथ बदलाओ होते हैं और व्याकरण काफी कुछ बदलता रहता है लेकिन संस्कृत दुनिया की अकेली और एकदम विशिष्ट भाशा है जिसका व्याकरण महरशी पाननी से लेकर आज 21 वी शताबदी तक एकदम पक्का है और शायद अगले लाखों करोडों वर्ष तक उतना ही पक्का रहेगा जिसमें कोई भूल चूक होने की दूर दूर तक संभावना ने ये भाषा की सबसे बड़ी विशेशता होती है और इसलिए फ्रांसीसियों ने अपनी जो भाषा बनाई फ्रेंच उसको संस्कृत का आधार दिया जर्मन लोगों ने जो अपनी भाषा बनाई जर्मन उसको संस्कृत का आधार दिया आपका भी French भाषा को या जर्मन भाषा को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो वो बिलकुल वैसी की वैसी है जैसे संस्कृत होती है संस्कृत में धातुरूप होते हैं, शब्दूरूप होते हैं French में भी ऐसे ही होता है और मैंने गिनना शुरू किया तो फ्रेंच, जर्मन, डैनेश और बहुत सारी भाषाओं की गिंती करते करते चपन ऐसी भाषाओं हैं जिनके शब्द रूप, धात रूप, लगबग संस्कृत जैसे हैं बहुत मामूली सा अंतर है उन्दे और वो मामूली सा अंतर भी क्यों रखा गया जब उन लोगों से बात होती है जिनोंने इस भाषा पे काम किया वो कहते हैं वो जान बूज के रखा गया मैं पूछता हूँ क्योंटों? तो पता ही नहीं चलेगा संस्कृत और हमें अंतर क्या तो हमने जान बूज के कुछ अंतर छोड़ रखा है शायद वो अंतर भी थोड़े दिन में खतम हो सकता है दूसरी सबसे बड़ी बात है जो सारी दुनिया के वेग्यानिक अब सुईकार करते है कि भारत की अकेली विशिष्ट भाषा संस्कृत है जिसके पास शब्दों का सबसे बड़ा भंडार इतना बड़ा शब्द भंडार किसी भाषा में नहीं है जो संस्कृत भाषा के पास है दुनिया की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा जिसको हम अंग्रेजी कहते हैं या रशियन कहते हैं या जर्मन कहते हैं या फ्रेंच कहते हैं पोर्चुगीज, स्पैनिश कहते हैं जिन को कहा जाता है या चाइनीज कहते हैं इन सब भाषाओं से हजारों गुना ज़्यादा शब्द संस्कृत में महर्शी पानेनी ने संस्कृत का ग्रामर जब तै किया उस समय से लेकर और आज तक अगर संस्कृत के इस्तेमाल किये गए शब्दों की गड़ना की जाए कि कितने संस्कृत शब्द भाषा के इस तर पर इस्तेमाल हुए है और लोगों के बीच में वो आए है शास्त्र के माद्यम से, साहित के माद्यम से, बोलचाल के माद्यम से तो संस्कृत भाशा में अब तक जिन शब्दों का इस्तेमाल हो चुका है और भविश्य में और होगा 102 अरब 78 करोड 50 लाक शब्दों का इस्तेमाल अब तक संस्कृत भाशा में हो चुका है 102 अरब 78 करोड 50 लाख इतने शब्दों का इस्तेमाल महर्शी पाननी के समय से लेकर और अभी तक हो चुका है और संस्कृत के विद्वान कहते हैं कि अगर आज से अगले 100-200 साल की बात हम करें और इसी तरह से संस्कृत में काम चलता रहे तो इतने ही शब्दों का और इस्तेमाल अगले 100-200 वर्शों में हो चुका होगा जब संस्कृत कंप्यूटर की भाषा हो जाएगी थोड़े दिन में चुकि दुनिया की सबसे अच्छी अलगॉर्दिम संस्कृत में तैयार हुई है और सामनी कंप्यूटर की भाषा में संस्कृत आने लगेगी तो विग्यानिकों का कहना है कि एक सो दो अरब अठतर करोड पचास लाग जो शब्द अब तक इस्तेमाल हुए है इतने ही शब्द और इस्तेमाल हो चुके होंगे अगले सौ से देल सो दो सो वर्शों में माने दुनिया में किसी भाषा में इतना बड़ा शब्द भंडार होने की दूर दूर तक शमता नहीं है जो संस्कृत में और संस्कृत भाषा के जो वेग्यानिक हैं जानकारें वो ये कहते हैं अनंत शब्द भंडार ये एक सो दो अरब अठटर करोड पचास लाग तो वो गिंती है जो अब तक इस्तेमाल हुए शब्द हैं जो भविश में इस्तेमाल होने वाले शब्द हैं उनकी गिंती हम नह सकते हैं इसलिए कहा जाता ही कि अनंत शब्द भंडार है दुनिया में किसी भाषा में इतना बड़ा शब्द भंडार नहीं कोई व्यक्ति अगर लगकर इमानदारी से तीन वर्ष करे काम तो संस्कृत भाषा का ये पूरा व्याकरण सीख सकता है और इतना बड़ा हमारे परमपूज रिशी महरशी पाड़नी ने जो लिखा है अश्रा ध्याई उसको तीन वर्ष में पढ़कर कोई व्यक्ति बड़ा पंडित हो सकता है मैं और एक गहरी तीसरी बात कहना चाहता हूं संस्कृत के वारे में जो दुनिया के सारे वैग्यानिक कहते हैं वो ये कि सबसे बड़ी बात सबसे कम शब्दों में कहने की शमता अगर दुनिया की किसी भाषा में है तो वो संस्कृत में सबसे बड़ी बात एक वाक्य हो सकता है बहुत बड़ा अगर हम पेज के लाइन के हिसाब से देखें तो बहुत सारे वाक्य ऐसे हो सकते हैं जो चौथाई पेज के हो एक तिहाई पेज के हो आदे पेज के हो संस्कृत की ताकत इतनी बड़ी है कि उनको सबसे कम शब्दों में कह सकती है और पूरी बात उसमें आ सकती है एक बात भी उसमें छूटे बिना तो ये तीसरी सबसे बड़ी बात जो इस भाशा में है कि बड़े से बड़ी बातों को सुत्र रूप में संक्षेव रूप में कह देने की ताकत इस भाशा में है जो दूसरी भाशाओं में बहुत कम मिलती है और ऐसे गुरगान अगर मैं करता रहू तो पूरा व्याख्यानी संस्कृत भाशा पे हो जाएगा इसलिए मैंने संकेत के रूप में आप से कहा कि दुनिया को सबसे पहली भाशा और सबसे पहली लिपी हमने दी तो संस्कृत भाशा के रूप में दी और ब्रामी लिपी के रूप में दी और बाद में देवनागरी लिपी सारी दुनिया में स्थापित हुई बहुत सारे वैग्यानिक इस बात के लिए आजकल चर्चाएं कर रहे हैं सारी दुनिया की भाशाओं का जगडा मिटा दें आपको मालूम है भाशाओं के आधार पे बहुत जगड़े होते हैं दुनिया में ये देश उससे लड़ रहा है वो उससे लड़ रहा भारत में भी जगड़े हो रहा है कि ये इलाका हमारा है वो इलाका इनका है वो भाशा के आधार पर और प्रांतों की रचना भी हमारे देश में भाशावार आधार पर हो गई है और वो सबसे बड़ी गलती हो गई तो भाशा के आधार पर दुनिया में बहुत जगड़े है लेकिन कई वैग्यानिक मुझे ये कहते रहते है कि सारे जगड़े मिट सकते है अगर सब भाशाओं की लिपी देवनागरी हो जाए तो सारी दुनिया के भाशाओं के जगड़े मिट सकते है हमारी भारत में कन्नड है, तमिल है, तेलगू है, मलियालम है उडिया है, बांगला है, आसामी है, मराठी है, गुजराती है और दुनिया में फ्रेंच है जर्मन है डच है फिर स्पैनिश है फिर पोचुगीज है ऐसी बीसियों पचासियों सेक्ड़ों भाशाओं को देवनागरी में लिखना शुरू कर दिया जाए तो सारे जगड़े मिट सकते हैं एक बार मैंने कुछ विद्वानों से ये पूछा कि क्या देवनागरी में ये ताकत है कि सब भाशाओं का समावेश कर सके लिकित रूप में उन्होंने का देवनागरी में ही ताकत है और किसी लिपी में ये ताकत ही नहीं है पूरी दुनिया में जो सब भाशाओं को वो लिखी जाती है हिंदी तो देवनागरी में लिखी ही जाती है नेपाली भाषा देवनागरी में संस्कुत तो लिखी ही जाती है दुनिया की बहुत सारी भाषा है और भारत में चलने वाली बहुत सारी भाषा है अगर एक साथ देवनागरी में लिखी जाना शुरू हो जाए तो ये ताकत ये छमता एक लिपी में है दुनिया की दूसरी किसी लिपी में नहीं है इसका हमें गर्व है, गौरव है, अभिमान है कि सारी दुनिया को हमने ऐसी लिपी दी है जो सबसे अधा वैग्यानिक है और भाशा ऐसी दी है जो सबसे प्राचीन है और सबसे ज़्याद वेग्यानिक मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ चुकि संस्कृत सबसे समरुद भाषा है तो इस भाषा में लिखा गया साहित भी सबसे ज़्यादा समरुद्धी ही होगा जब भाषा समरुद्ध होती है तो भाषा का साहित भी समरुद्ध होता है तो संस्कृत भाषा में जितना साहित लिखा गया है पूरी दुनिया में शायद ही किसी भाषा में लिखा गया फिर आप बोलेंगे दिखाई तो नहीं देता ये दिखाई नहीं देता वो हमारी लापरवाही का नतीजा है और हमसे कई सारी बड़ी भूले हुई है उन में से एक बड़ी भूल ये हुई है कि अपने साहित्य को बचा कर हम नहीं रख सके पिछले हजार वर्षों हमारे साहित्य का बहुत नुकसान हुआ है पिछले हजार वर्षों आपको शायद ये जानकर हैरानी होगी कि विदेशी लुटेरों ने जब से भारत में आना शुरू किया तो भारत की संपत्ती को ही नहीं लूटा यहां के साहित्य को भी लूटा क्योंकि ग्यान उसमें भरा पड़ा है तो हमसे साहित्य की साज समहल नहीं हो पाई पिछले हजार वर्षों में वो काफी कुछ लुट गया और कई विदेशी आकरांता तो ऐसे आए जिनोंने हमारे साहित्य को जला दिया आपने सुना है तक्षिला की कहानी भारत की सबसे बड़ी पुस्तकाले की कितनी दुरवस्था हुई थी कि उसको जला दिया गया था और तक्षिला की पुस्तकों को जला देने के बाद की कहानी ये है कि छे महीने तक विदेशी आकरांताओं ने उन किताबों के पन्नों को जला जला कर अपना पानी गरम किया था इतना बड़ा हमारा ग्यान का भंडार था तक्षिला विष्विद्याले जो छे महीने तक जलता रहा था छे महीने तक जलता रहे कलपना करिये लाखों करोणों पेज रहे होंगे जो छे महीने तक जले होंगे तो कई विदेशी आकरंता और लुटेरे ऐसे आए कि उन्होंने हमारा साहित नश्ट किया कई विदेशी आकरंता और लुटेरे ऐसे आए जिन्होंने हमारा साहित लूट लिया और कई आकरंता और विदेशी ऐसे आए जिनोंने हमारे साहित में तोड मरोड करके उसको ऐसा प्रस्तुत कर दिया कि वो हमको सबसे ज़्यादा खराब दिखता है जैसे वेदों की बात करें हमारे जो मूल वेद है ना वो भारत में अभी हम ढूनने निकलें तो मुश्किल से मिलते है जब भी कहीं भारत में वेद की कोई प्रतिलिपी मिलती है और उसके बारे में चानवीन की जाती है तो पता चला वो मैक्समूलर रचित है और मैक्समूलर एक ऐसा व्यक्ति था जो भारत के बारे में जानना तो चाहता था लेकिन आया कभी नहीं इस तेश में अपने घर में बैठे बैठे बारत के बारे में जो कुछ मिल गया उसको ग्यान वो उसने लिख दिया वेदों को उसने पढ़ा पूरी रूची से संस्कृत सीखी उसके लिए लेकिन बहुत सारी चीज़े उसको समझ में नहीं आई वेदों में तो उसको अपने तरीके से लिख मारा और आज हमें वो दिखाई देती है तो हमको वो विरोधावासी दिलगती है वो विरोधावासी होने का कारण ये है कि मूल गरंतों के साथ छेड़ चाड़ कर दी हमारे लोगों ने शास्त्रों के साथ छेड़ चाड़ कर दी ज्यान के भंडार के साथ छेड़ चाड़ कर दी अगर हमारे मूल गरंत वेदों को हम देखें और मैक्समूलर रचित वेदों को देखें या हमारे मूल दूसरे शास्त्रों को देखें अब जैसे मैं एक उधारण देता हूँ जो हमारी मूल मनु इसमरती है उसको हम पढ़ें और अंग्रेजों द्वारा तयार की गई मनु इसमरती को पढ़ें दोनों में जमीन आसमान का अंतर मूल मनु इसमरती में जो बात कहीं नहीं है अंग्रेजों और द्वारा रचित मनु इसमरती में वोई बाते है याग्यवल्क सहिता में नियाए सिध्धान्त के वारे में जो बाते हैं मूल गरंतों में अंग्रेजों ने एक याग्यवल की सहिता तयार की उसमें बिल्कुल उल्टा लिखवा दिया तो हमारे शास्त्रों की कई तरीके से तोड मरोड हुई एक तो जलाया गया लूटा गया और उसके बाद जो साहित विदेशियों के हाथ में पड़ गया उसमें अपना दिमाग लगाकर खुराफातें बहुत की हैं उन्हें बहुत कुछ मिलावट कर दिया और वो मिलावटी चीजों को आज कोट किया जाता है सारी दुनिया में जैसे वेदों मेंसे कहीं से वाके निकाल कर ये कोट कर देते हैं उपनिशदों में से निकाल के कोट कर देते हैं कि भारतवासी मास खाते थे गाय का मास खाते थे ऐसे कुटेशन हमारे यां दे दिये जाते हैं और वेदों का कोई सूत्र या कोई शलोक या उपनिशदों का कोई सूत्र या शलोक उसके नीचे लिख दिया जाता है वो सम्मिलावट है बाहर के लोगों द्वारा जोड़ा गया छे पक है और उसकी व्याख्या भी गलत है तो हमारे देश में जो ग्यान भंडार हमारे पास बहुत बड़ा रहा संस्कृत के आधार पर इसमें बहुत नुकसान हो गया ग्यान हमारे यहां दुनिया में सबसे ज़्यादा रहा है क्योंकि भारत जो नाम है ना वो एक रूप में ग्यान का ही हिस्सा है भा माने होता है ग्यान और रत माने होता है लगा हुआ ग्यान में रत ग्यान में लगा हुआ देशी ही है भारत तो हमसे जादा ग्यान शाहिदी किसी के पास होगा लेकिन वो ग्यान में पिछले 1500 वर्षों में बहुत कमी आई या तो वो लुटा या तो विदेशियों दोरा जलाया गया या तो उसमें उन्होंने अपने छेपक जोड़ दिये मिलावट कर दी और वो हमारे सामने प्रस्तुत हो गया ये आज हम सब भारत वासियों के लिए बहुत बड़ी चुनोती का काम है बहुत बड़े शोध का काम है कि जो हमारे मूल शास्त रहे है मूल हमारे ग्रंट रहे है और जो मूल ग्यान की बाते रही है उनको पुनर खोज करके देश के सामने प्रस्तुत किया जाए ताकि ये जो मिलावट वाला हिस्सा है ये दूर हो सके और हमको शुद ग्यान मिल सके चेले और चेलियां तो हमारे दादा दादी ही थे नाना नानी ही थे वो ऐसे ही डाल पकाते है अब उस डाल को पकने में थोड़ा समय लगता था तो डाल को पकने में तो समय लगना ही चाहिए क्योंकि आज का जो भौतिक विग्यान कह रहा है ना हजारों साल हमारे रिशी मुनी वो कह गए हमारे रिशी मुनियों ने ये कहा महरशी भारत दो आज का एक सूत्र है वो ये कहते है कि जो वस्तू खेत में जितनी देर में पकती है वो भोजन में भी उतनी देर में ही पकेगी अब ध्यान दीजेगा दाल खेत में सबसे ज़्यादा देर में पकती है आपको मालूम है? अरेर की दाल पकने में तो छे महीना लग जाता है कोई कोई दालें पकने में आठ महीना लग जाता है तो खेत में जो दालें देर में पकती है घरों में भी वो देर में पकेंगी ये महरशी बारत वाज कह गए हजारों साल पहले यूरोप के वैग्यानिक अब उसको स्वीकार कर रहा है कि हाँ बात तो ये सही है दाल तो देर में पके तबी पॉस्टिक्ता दे सकती है और पॉस्टिक्ता के शाथ साथ स्वाद भी वो तबी देती है जब धीमी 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 आज पर पके हमने वो जल्दी के चकर में कुकर लेके दस मिनट में दाल पक जानी चाहिए उसको खाना शुरू किया है और ये जोडों का दर्द फोकट में अपने शरीर में लेना शुरू कर दिया डाइबिटीज ले लिया है अर्थराइटिस ले लिया है मारे हमें पोशकता मिन नहीं रही है खाने की क्योंकि महर्शी बागबट के सूत्र का पालन ही नहीं कर रहे हम तो वो कहते हैं कि खाने बनाते समय पवन का इस पर शूरी का प्रकाश बहुत जरूरी है यूरोप के विग्यानिक अब पहुँचे मैंने ये बात थोड़ी विस्तार से इसलिए कही कि ऐसे सैक्डों हजारों सूत्र है जिनको यूरोप के विग्यानिक अब सिद्ध कर पा रहे है और हमारे रिशी मुनी हजारों साल पहले के एक और सूत्र याद आता है तो आपको बतातो हमारे ये जो रिशी मुनियों के शास्त रहना गरंथ है बागवट जी का है अस्टांग इरद्यम अस्टांग संगरहम या कोई दूसरा गरंथ पढ़ेंगे तो उसमें एक अभ्यास होता है ध्या होता स्वस्थ व्रत उसमें एक सूत्र है उशा पान का सुबह सुबह उठके पानी पीने का परम पुझनी स्वामी जी भी आपको बताते रहे इस पर जापान में सबसे ज़्यादा रिसर्च होई है आप हैरान हो जाएंगे जापानियों ने अर्बों डॉलर इस पे बहा दिया एक सूत्र पर शोद करा है पिछले 40 साल सबेरे उठकर पानी पीना हमारे रिशी मुनी हजारों साल पहले फोकट में बता गए सबेरे उठके पानी पियो और हम पीते भी रहे और उसके फाइदे हमको होते रहे अब वो फाइदे हमको हजारों साल पहले मालुम है सुबे उठकर पानी पीो तो दो बड़े लाव है सबसे पहला लाव है कि रात बर को मूँ की लार जो जमा हो गई वो अंदर गई जो बहुत ज़ादा एल के लाव होती है आप जानते हैं ये लार जो है न छारी होती है और सुबे सुबे पेट में सबसे आदा अमल तयार होता है तो सुबे की लार पेट में जानी ही चाहिए ताकि अमल को वो निउट्रलाइज करे अमल और छार दोनों मिलें तो एक दूसरे को हमारे रिशियों ने समझाया दूसरा फाइदा ये कि सुबह उटते ही पानी पी लिया वो पानी बड़ी आत में पहुँच गया बड़ी आत की उसने सफाई की और आप संडास घर में गुसे टॉयलेट में गुसे और दो तीन मिनट में फ्रेश होके बाहर आ गए हमारे रिश में आप कितनी जल्दी बाहर निकलते हैं जो आदा पौना घंटा घंटा वर बैठ लिये तो आप सबसे ज़्यादा बीमार आदमी हैं दो तीन चार मिनट में गगाए और बाहर आगए तो आप बहुत स्वस्त आदमी हैं तो ये स्वस्त होने के लिए सुबह का पानी कितनी मदद करता हैं ये दो बाते हमारे रिशी मुनी हजारों साल पहले कहके चले गए अब जापानियों ने 40 साल इस पे रिसर्च किया और अरवों डॉलर फूंग दिये अब वो दो ही बातें वो भी कह रहे हैं ये ही बाते कह रहे हैं जो हमारे रिशीयों ने हजारों साल पहले इसी तरह से एक हमारे पानी का नियम बता गया पानी बैठ के पियो कभी भी खड़े होके मत पियो पानी घूट घूट पियो हमेशा सिप सिप करके पियो ठंडा पानी कभी मत पियो ये छोटे-छोटे सूत्र हैं स्वस्थवरत के इनको अगर हमने ध्यान दिया और इनको दु चाना ही नहीं कि कोई गहरी बात इसमें है जब दुनिया के दूसरे देशों को हम देखते हैं कि वो अरबन डॉलर खर्च करके ये रिसर्च कर रहे हैं और फिर उस नित्यजिये पर आ रहे हैं जो नतीजह हजारों साल पहले हमारे हैं था तब गर्व की अन्बूती होती है कि ये तो हमने जान रखा है कर रखा है पानी की चिकित्सा स्वस्त वरत के छोटे छोटे सूत्र जर्मनी और जापान दो देशों ने 40 साल अर्बों डॉलर की खर्चा करके जो निश्कर्श पाए हैं वो हमारे हैं हजारों साल पहले हैं तो चिकितसा में ग्यान का भंडार सारी दुनिया के सामने सबसे पहले हमने ही प्रस्तुत किया मैं आपको एक ऐसी बात कहना चाहता हूँ जो कोई भी ऐलोपेथिक डॉक्टर सुनने से परिशान होता है लेकिन वो सच है वो ये है कि ऐलोपेथी 200-200 साल पुरानी चिकितसा व्यवस्था है इसने आज तक दुनिया को बस एक ही चीज़ दी है जिसको वो भी धीमे धीमे मानते हैं वो कहते हैं सिर्फ दर्द से लड़ना और कुछ नहीं दिया सिर्फ दर्द से लड़ना तरह तरह के जो दर्द है ना उन से लड़ना 200 साल की कुल रिसर्च एलोपेथी की इतनी ही है पेन से लड़ना हैं वो और उसमें भी पूरी तरह से कामयाब नहीं हो पा रहे हैं कैंसर के पेन में तो अभी तक कामयाब नहीं हो पा रहे हैं दूसरे तरह के दर्दों में थोड़ी कामिया भी मिली है बाकी नहीं है तो पूरी कुल जमा उनकी शोद है जितनी दवाएं उन्होंने बनाई है हजारों किसम की उनकी मदद से एक ही काम कर रहे है दर्द की कमी या दर्द से लड़ना या दर्द पे काबू करना इस से जादा उनके पास कुछ नहीं है मैं एलोपेथी चिकित्सा के एक पुराने उधारन को आपके सामने कहता हूँ कि हमारी चिकित्सा कैसी रही और ये एलोपेथी की कैसे रही अमेरिका में सबसे पहला राश्ट्रपती हुआ जॉर्ज वाशंगटन अमेरिका का जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको ये जानकारी मिलेगी हसी आएगी आपको और आपको अपने उपर गर्व भी होगा दोनों ही बाते हैं जॉर्ज वाशंगटन की कहानी आप सब पढ़िए कहानी ये है कि वो अमेरिका का पहला राश्ट्रपती बना अमेरिका गुलाम था अंग्रेजों का अंग्रेजों की गुलामी से अमेरिका आज़ाद हुआ और 1776 में उनको आज़ादी मिली और वो पहला राश्ट्रपती बना और वो बीमार हो गया बीमारी आती है, यूरोप और अमेरिका में तो जादा ही बीमारी आती रही है क्योंकि ठंड वाला इलाका है, सूरज का धूप है नहीं, सूरज का प्रकाश पर्याप्त है नहीं इसलिए वाइरल इंफेक्शन सबसे ज़्यादा उन्ही देशों में होते हैं और इसलिए anti-viral जितनी भी medicine है सबसे ज़ादा उन्होंने खोजी है bacterial infection भी बहुत होते हैं क्योंकि धूप नहीं है सूरज का प्रकाश नहीं है तो anti-vacterial drugs भी सबसे ज़ादा उन्होंने ही बनाए तो जिस देश में सबसे पहले ऐलोपेथी आई और यह एलोपेथी सारी दुनिया में फैली अमेरिका देश उस अमेरिका के राश्ट्रपती को बुखार आ गया जॉर्ज वाशिंगटन बुखार में बीमार हो गया अब बीमार हो गया तो उनके सारे चिकितसक देश भरके और दुनिया भरके इकठे होकर विचार करें कि इनका बुखार कैसे खतम किया जाए और जॉर्ज वाशिंगटन का वो बुखार कम नहीं कर पाए बुखार बढ़ता ही जाए, बढ़ता ही जाए, बढ़ता ही जाए, कम नहो, कम नहो तो अंत में ये सब अलो पैथी के बड़े बड़े डॉक्टरों ने आपस में मिलके एक फैसला किया इसमें आप हसना नहीं गंबीरता से इसको लेना कि जॉर्ज वाशिंग अटन के शरीर में खराब खून घुज गया है इसको निकाला जाए तब ही बुखार ठीक होगा तो पता है उन महान भावों ने क्या किया अमेरिका के राष्ट्रपती के हाथ पर बांदिये पलंग से हाथ बांदिया दोनों पाउं बांदिये रसी से कस के बांदिये और वो राष्ट्रपती चिल ला रहा है कि ये क्या चिकित्सा कर रहे हो वो कहरें यही एलोपेथी की चिकितसा है थोड़ा धीरज रखिए थोड़ा धैर रखिए हम आपको ठीक कर रहे है इन्हों ने क्या किया महान महान डॉक्टरों ने उनकी नसे काट दी हाथ की दोनों हाथ की नसे काट ब्लेड लिया और काट दिया और विचारा राष्टर पठी दर से तड़प रहा है चिला रहा है और उसके दोनों हाथों की नसे काट भी और तर्क क्या है कि यह खराब खून घुज गया है यह निकालना है तो खराब के साथ अच्छा खून भी रात भर निकलता रहा और सबेरे जॉर्ज वाशिंगटन मर गया यह है एलोपेथी चिकितसा और यह कहानी ज़्यादा पुरानी नहीं है 1776 के आसपास की है जिस समय एलोपेथी चिकितसा में बुखार ठीक करने के लिए नसे और नाडिया काटी जाती थी खराब खुन निकालने के लिए उस समय भारत में बड़े से बड़ा बुखार ठीक करने के लिए नीम की गिलोई का काड़ा पिला के लोगों को ठीक किया जाता है अब आप अंदाजा लगा लीजे कि हमारे यहां खराब से खराब जुर खराब से खराब बुखार को तोड़ने के लिए नीम की गिलोई है यह तो एक है ऐसी सेकड़ों चीज़ें अपने पास आयरुवेद में हैं बुखार तोड़क या बुखार नाशक या जिनको हम एलोपैधी की भाशा में कहें एंटी पाइरेटिक तो एंटी पाइरेटिक हमारे पास सेकड़ों चीज़ें है उन में से सबसे आसान हर जगे मिलने वाली सबसे ज़्यादा उत्पादन होने वाली नीम की गिलोई गुडवेल के नाम से गिलोई के नाम से सारा देश जानता है उसका काड़ा पिला के हम बड़े सा बड़ा बुखार सबेरे से शाम तक ठीक कर लेते थे उसी समय में अमेरिका में बुखार ठीक करने के लिए नसे काटी जाती थी खून निकाला जाता था ये अंतर है आयुरवेद और एलोपैथी और उसमें से एलोपैथी आगे बढ़ी है और आज सिर्फ वहीं पर आके खड़ी है कि दर्द से लड़ना या दर्द को कम करना इतने में ही उनको सफलता मिली है इसके अलावा तो उनके पास कुछ नहीं है सफलता के काने में अब हमारे पास एक नई हजारों लाखों चीज़े हैं दुनिया को बताने के लिए तो हम एक बड़ी चिकित सा पद्दिती के सारे दुनिया में फैलाने वाले प्रसारक रहे हैं और सारी दुनिया ने हम से सीखा है यूनानी पद्दिती एक विकसित हुई है दुर्भागे से हम उसको मुसल्मानों से जुड़ा हुआ मान लेते हैं उसका मुसल्मानों से कुछ लेना देना नहीं वो यूनान में विक्सित हुई इसलिए नाम उसका यूनानी पड़ गया यूनानी पद्धती के जितने शोधक हुए है रिसर्चर्स हुए वो सब इमानदारी से कहते है कि हमने तो सब आयुरुवेट से सीखा है संस्कृत में से सीखा है चरक में से सीखा है बागभट जी के यहां से सीखा है भाव प्रकाश निगंटू में से सीखा है इमानदारी से वो कहते हैं इस बात को और उनके आउशदी बनाने के जो तरीके है ना वो तरीके बिलकुल वही है बस थोड़ा अंतर इतना ही है यूनान की आवो हवा के हिसाब से यूनान की जलवाईू और परिस्थिती के हिसाब से भारत के सूत्रों में थोड़ा उन्होंने फेर बदल किया है बाकी सब वही है यहां शुशुरुत की है और नियम वगेरा जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं आज की दुनिया में वो महरशी बागबट के अश्टांग इरद्यम और अश्टांग संग्रहम के एक मैं रोचक बात आप से कहना चाहता हूं एक अंग्रेजों के दस्तावेज के आधार पर कहना चाहत हूं वो यह कि प्लास्टिक सरजरी जो आज की दुनिया की सरजरी की आधुनिक्तम विद्या है प्लास्टिक सरजरी इसका आविश्कार भी भारत में ही हुआ है सरजरी का तो हुआ है प्लास्टिक सरजरी का भी यहीं आविश्कार हुआ है भारत और प्लास्टिक सरजरी मे आप जानते हैं कहीं की तुचा को काट कर कहीं लगा देना और उसको इस तरह से लगा देना की पता ही ना चले ये विद्या सबसे पहले दुनिया को भारत में दी मैं आपको पुराने दस्तावेजों के आधार की एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ 1780 में दक्षण भारत का एक महान व्यक्ती जिसने देश को आजाद रखने में बड़ा महतुपून योगदान दिया देश की आजादी की रक्षा में संपरुवता की रक्षा में उसका पूरा जीवन लगा दिया उसका नाम हैदर अली हैदर अली दक्षण भारत का समराट आज हम जिसको करनाटक कहते हैं करनाटक के एक बड़े भूबाग पर हैदर अली का राज्य हुआ करता था 1780 से 84 के बीच में अंग्रेजों ने हैदर अली पर हमले किये कई बार हमले किये तो एक हमले का जिक्र एक अंग्रेज की डाइरी में से निकला वो मैं सुना रहूं आपको एक अंग्रेज आया उसका नाम था करनल कूट उसने हैदर अली पर हमला किया और ये 1780 की घटना है उस हमले में हैदर अली ने अंग्रेजों को परास्त कर दिया हैदर अली का ये इतिहास रहा कि जब जब अंग्रेजों ने हैदर अली पर हमला किया हैदर अली ने हर बार अंग्रेजों को हराया एक बार भी अंग्रेज कभी उससे जीत नहीं पाए एक बार भी नहीं जीते हर बार आते थे हमला करते थे हार के चुपचाप चले जाते थ हैदर अली के उपर जब बार बार अंग्रेजों के हमले हुए तो हैदर अली को थोड़ा गुस्सा आ गया तो ये जो करनल कूट आया हमला किया हैदर अली ने उसको हरा दिया और चूंकि उसको थोड़ा गुस्सा था अंग्रेजों से तो उसने करनल कूट की नाक काट दी हमारे भारत में नाक कटना सबसे बड़ी बदनामी होती थी आप जानते हैं पूरे रामाएंड की कहानी नाक कटने की कहानी है जो सूपढगा की नाक न कटी होती तो रामाएंड नहीं होती और नाक कटना सबसे बड़ी बड़नामी है तो हैदर अली ने गर्दन तो नहीं काटी उसकी करनल कूट की वो चाहता तो गर्दन काट सकता था क्योंकि करनल कूट पराजित हुआ था करनल कूट अपनी डायरी में लिखता है कि मैं पराजित हो गया हैदर अली के सैनिकों ने मुझे बंदी बना लिया और हैदर अली के पास मुझे ले गए हैदर अली सिंगासन पर बैठा था मैं उसके नीचे चर्लों में बैठा था वो चाहता तो मेरी एक जटके में गर्दन काट देता लेकिन उसने गर्दन नहीं काटी मेरी नाक काट दी और फिर मुझे छोड़ दिया कि जाओ अप कटी हुई नाक लेके जाओ और सब को बताओ कि तुम्हारी नाक क्यों कटी तो करनल कूट लिखता है कि मुझे गोड़ा दे दिया उसने भागने के लिए नाक काटके मेरे हाथ में रख दी और कहा भाग जाओ तो मैं गोड़े पर बैठके भागा भागते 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 एक जगह वो लिखता है मैं बेलगाम में आ गया बेलगाम आप जानते हैं करनाटक का एक जिला तो बेलगाम में आगया तो बेलगाम में एक वैद ने मुझे देखा नाक से खून निकल रहा है कटी हूई नाक हाथ में है तो वैद ने का ये तुमारी नाक कहा कट गई तो उसने जूट बोला और कहा कि पत्थर मार दिया किसी ने तो वैद ने का ये पत्थर मारी हूई ना मैं वैद्ध हूँ मैं चिकित्सक हूँ मैं जानता हूँ तो उसने सच बता है कि मेरी नाक काटी गई है किस ने काटी तुम्हारे राजा ने काटी है हैदर अली ने काटी क्यों काटी मैंने युद्ध किया उससे मैं हार गया उसने मेरी नाक काटी तो वैद्ध कहता है कि अब करनल कूट कहता है, मुझे तो भरोसा ही नहीं हुआ, ये नाक कैसे जुड़ सकती है, कटी हो, मैंने तो सुना नहीं अपनी जिन्दगी में, कि एक बार शरीर का कोई अंग कट जाए, तो वो जुड़ सकता है, तो वैदी जी कहते है, मैं जोड़ सकता हूँ, तो करनल कूट न नाक उसकी जुड़ गई, वैदीज ने उसको एक लेप दे दिया बना के, और कहा कि ये लेप ले जाओ, रोस सुबह शाम लगाते रहना, वो लेप लेके चला गया, पंद्रे सत्रे दिन के बाद बिल्कुल नाक उसकी जुड़ गई, फिर वो जहाज में बैठके लंदन च सब अंग्रेज हैरान होके कहतें, नहीं नहीं, तुम्हारी नाक तो कटी हुई, बिल्कुल नहीं दिखती, तब वो कहानी सुना रहा ब्रिटिश पारलिमेंट में, कि मैंने हैदर अली पे हमला किया था, मैं उसमें हार गया, उसने मेरी नाक काटी, फिर भारत में एक वैद को मिला, तो उस बैद ने अंग्रेजों को बताया कि ये काम तो भारत के सब गाओं में होता है, मैं अकेला नहीं हूँ, ऐसा करने वाले हजारों लाखों लोग है, तो अंग्रेजों को हैरानी हुई, कौन सिखाता है आपको, कहले कि हमारे इसके गुरकुल चलते हैं, उन ग जिन जिन अंग्रेजों ने भारत में प्लास्टिक सरजरी सीखी है न, उनकी डाइरियां है, एक अंग्रेज का मैं बताता हूँ, आपको वो कहता है कि जब मैंने पहली बार प्लास्टिक सरजरी सीखी, जिस गुरू से सीखी, वो भारत का विशेश आदमी था, और वो ज्यान के बड़े पुलिंदे थे, ज्यान के बड़े पंडित थे, नाई है इस आधार पर किसी गुरुकुल में उसका प्रवेश वर्जित नहीं था, चर्मकार है इसलिए गुरुकुल में प्रवेश वर्जित नहीं था, जाती के आधार पर हमारे याँ गुरुकुलों मे सर्जन है और वो अंग्रेज लिखता है कि चर्मकार तो ज़्यादा अच्छा सर्जन इसलिए हो सकता है कि उसको चम्रा सिलना सबसे अच्छे तरीके से आता है तो शरीर का चम्रा सिलना हो या जानवर का बात तो एक ही है तो हमारे हैं ऐसे लोग सरजरी सीखते रहे तो एक अंग्रेज कह रहा है कि मैंने जिस गुरू से सरजरी सीखी पूना का किस्सा है वो पूना में जिस गुरू से सीखी वो जातका नाई था सिखाने के बाद उसने मुझसे एक आपरेशन कराए और वो operation का वरनन है एक मराठा सैनिक है और ये 1792 की कहानी है एक मराठा सैनिक है उसके दोनों हाथ कट गए है युद्ध में और वो उस गुरू के पास आया है कटे हुए हाथ लेकर जोडने के लिए तो गुरू ने वो operation उस अंग्रेज से करवाया जो सीख रहा है और वो अंग्रेज गुरू के साथ मिलके बहुत सफलता पूर्वक operation पूरा किया है और वो अंग्रेज कहता है उसका नाम है डॉक्टर थॉमस कुरूसो वो अंग्रेज कहता है कि मैंने मेरे जीवन में इतना बड़ा ग्यान किसी गुरू से सीखा और इस गुरू ने मुझसे एक पैसा नहीं लिया फीस नहीं ली ये मैं बिलकुल अचंभा मानता हूँ आश्यर मानता हूँ और थॉमस कुरूसो ये सीख के गया है फिर उसने प्लास्टिक सर्जरी का स्कूल खोला और उस प्लास्टिक सर्जरी के स्कूल में फिर अंग्रेज सीखे है और अंग्रेजों ने सीख सीख कर फिर दुनिया में फैलाया है दुर्भाग ये इस बात का है कि सारी दुनिया में प्लास्टिक सर्जरी के उस स्कूल का तो वरणन है लेकिन इन वैद्दियों का वरणन अभी तक नहीं आया विश्व गरंतों में जिनोंने अंग्रेजों को प्लास्टिक सर्जरी सिखाई थी और ये क्यों हम रह गए बंचित हुआ ये कि सत्रवी शतावदी से उन्नीस वी शतावदी के बीच में जब सारी दुनिया में ये रिकॉर्डिंग चल रही थी कि किस देश से क्या आया किस देश ने दुनिया को क्या दिया इसके लिए सारा भंडारन हो रहा था ग्रंथाले बन रहे थे उस समय चुकि हम अंग्रेजों के गुलाम थे इसलिए हम प्रयास नहीं कर पाए और वहां तक पहुँच नहीं पाए तो अब हमें ये करना पड़ेगा आज नहीं तो कल सारी दुनिया में जाकर अपने द्वारा दी गई खोजों को इस्थापित कराना पड़ेगा उनका रेजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा जरूरत पड़नी है तो उस पर पेटेंट लेना पड़ेगा और जरूरत पड़ेगी तो वर्ड पेटेंट लेना पड़ेगा विश्व पेटेंट लेना पड़ेगा और पूरी दुनिया में इस ग्यान को इस्थापित कराने के लिए मुझे लगता है कि भारत स्वाविमान से अच्छा दूसरा कोई अभियान नहीं होगा हम इस काम को सारी दुनिया में कराएंगे एक और रोचक जानकारी देता हूँ चिकित्सा से संबंदे सत्रह सो दस के साल में एक अंग्रेज भारत आया उसका नाम था डॉक्टर ओलीवर ये भारत में आके कलकत्ता में आया कलकत्ता में इसने गूमा बंगाल गूमा और गूमते हुए इसने एक डायरी लिखी है उस डायरी के पन्ने का एक पेराग्राफ सुनाओंगा आपको वो ये कहता है कि मैंने भारत में आकर पहली बार देखा कि चेचक जैसी महामारी को कितने आसानी से भारत वासी ठीक कर लेते है आपको मालूम है सत्रवी शताबदी में सारी दुनिया में एक महामारी फैली थी जिसको चेचक कहते है इसमें एक बड़ी चेचक होती थी एक छोटी चेचक होती अफरीका में लाखों लोग मर गए थे इसके कारण लेटिन अमेरिका में लाखों लोग मरे थे इस बीमारी से अफरीका लेटिन अमेरिका और एशिया के हिस्से में लाखों शायद करोड़ों भी हो सकते हैं मरे थे सत्रवी शताबदी के आस पास ये बीमारी फैली थी, महामारी थी, बीमारी नहीं थी उस दोरान ये अंग्रेज आया भारत में जिसका नाम था डॉक्टर ओलीवर वो आया कलकता में, तो वो देखता क्या है कि भारतवासी चेचक की बीमारी को लड़ने के लिए टीका लगाते है और वो कहता है कि मैंने दुनिया में पहली बार देखा और डॉक्टर ओलीवर का नाम बहुत बड़ा नाम है इंग्लेंड इंग्लेंड के लोग उसको बहुत इज़त से याद करते हैं डॉक्टर ओलीवर को तो वो कहता है मैंने पहली बार आके देखा भारत जैसे देश में चेचक का ठीका लग रहा है और चेचक का ठीका लगाने का उसने अपनी डाइरी में वरणन किया है तो वो लिखता है कि मैं आया कलकते में 1710 के साल में और मैंने देखा कि भारत में उस समय चेचक की बीमारी सबसे कम है दुनिया के देशों में सबसे ज़्यादा है और यहां सबसे कम तो इसने कहा कि मैंने खोजना शुरू किया कि ये बीमारी भारत में सबसे कम क्यों है तो पता चला हर भारतवासी ने छेचक का ठीका लगवा रखा है तो उसका वो वरनन करता है कि चेचक का ठीका एक सुई जैसी बस्तू से लगाया जाता था और वो तीन दिन में किसी भी व्यक्ति को चेचक के प्रती ताकतवर बनाता था प्रतिकारक शक्ति उसकी दे देता था और उसके बारे में वो लिखता है कि तीन दिन टीका लगाकर उस व्यक्ति को थोड़ा बुखार आता था उसके बुखार को ठीक करने के लिए पानी की पट्टियां रखी जाती थी पेट में तीन दिन में वो व्यक्ति ठीक हो जाता था एक बार ठीका जिसने ले लिया जिंदगी भर के लिए वो चेचक से मुक्त हो जाता था वो कहता है कि इतना अदबुत ठीका मैंने दुनिया में पहली बार देखा भारत और ये कहानी है 1710 की अब आपको एक हैरानी होगी जानकर अंग्रेजों ने चेचक का ठीका लगाना भारत से सीखा ये डॉक्टर ओलीवर सीख के गया कलकत्ता से लंदन गया लंदन में इसने डॉक्टरों की सभा बुलाई और उनको कहा कि आपको मालूम है हम चेचक से मर रहे हैं और भारतवासी चेचक से लड़ रहे हैं अपने साथ कई अंग्रेज डॉक्टरों को ले के आया और कलकत्ता के कई इलाकों में घुमाया उनको और दिखाया कि देखो कैसे घरगर में जाके टीका लगाते हैं चेचक का और बस एक छोटी सी सुई उसको मामूली सा चुबाते हैं बस उतने में इम्मिनिटी होती है तीन दिन के अंग्र फिर उन्होंने पूछना शुरू किया कि इसमें है क्या तो वो कहते हैं जो भारत में चेचक का ठीका लगाने वाले वैद्दे हैं न वो बताते हैं कि इसमें कुछ नहीं है जिनको चेचक हो जाती है उनके शरीर का जो पस होता है वो हम निकाल लेते हैं और सुई की नोक के बराबर किसी के शरीर में प्रवेश करा देते हैं और फिर शरीर उसकी इम्मिनिटी धारण कर लेता है ये सिद्धान्त हमारा है जो दुनिया को हमने दिया आजकल आधनिक विग्यान सिखाता है ना ये टीके के बारे में पल्स पोलियो अभियान एक चल रहा है फिर स्मॉल पॉक्स के खिलाफ फिर बड़ी माता के खिलाफ फिर इसके खिलाफ फिर बहुत सारा टाई फाइट के खिलाफ जो चलता रहता है और जगे जगे ठीके लगाते रहते है ये ठीके लगना सारी दुनिया को बारत ने सिखाया है और ठीके के पीछे का जो दर्शन है कि आप जिस बीमारी से लड़ना चाहते हैं उसी बीमारी के जीवानों को आप शरीर में प्रवेश कराईए ताकि शरीर में प्रतिरक्षा तंतर उसका मजबूत हो जाए ये सिध्धान्त पूरी दुनिया को हमने दिया बस दुरभागे हमारा ये है कि इस सिध्धान्त का जब दुनिया के वेग्यानिकों के इस्तर पर पंजी करन हो रहा था, रेजिस्ट्रेशन हो रहा था तब हम वहां हाजिर नहीं थे और इसलिए हमारे नाम से ये दर्ज होने से वंचित रह गया ये डॉक्टर ओलीवर के नाम से वहां दर्ज है दुनिया वर के जो रिकॉर्ड्स है ना में डॉक्टर ओलीवर के नाम से ये वर्णित है और डॉक्टर ओलीवर अपनी डायरी में लिख रहा है कि मैंने कलकता में आके सीखा है इसको तो डॉक्टर ओलीवर के पहले ये चेचक के बारे में अगर लिखना होगा तो उन वैद्दियों के बारे और डॉक्टर ओलीवर अपनी डायरी में लिखता है कि ये जो वैद्दे हैं इनको मैंने पूछा कि आपको किस ने सिखाया तो वो कहते हैं हमारे गुरू ने सिखाया उनको किस ने सिखाया उनके गुरू ने सिखाया तो कहता है कम से कम भारत में पिछले डेड़ हजार साल से ये ठीका लग रहा है और ये बात है 1710 के आसपास के वो गदर डेड़ हजार साल से कम का इतिहास नहीं निकलेगा भारत में चेचके ठीके का और अंत में वो कहता है कि भारत के ये जो वैद्धे हैं गयोँ जैसी ये इनको प्रणाम करना चाहिए इनका वन्दन करना चाहिए कि निशुलक रूप से ये सेवा देने के लिए एक एक घर में जा रहे हैं और लोगों को चेचक जैसी महामारी से बचा रहे हैं हम अंग्रेजों को इन्हों ने बिना किसी शुलक के ये ग्यान सिखाया है हम इनके जितने ज़्यादा आभारी हो सके उतना अच्छा होगा ये डाइरी के अंत में लिखता है लेकिन दूसरे अंग्रेज उसकी डाइरी का ये अंतम हिस्सा गायब करके उसको अपने नाम से प्रकाशित करवाते है और सारी दुनिया आज ये मान के बैठी है कि चेचक के टीके का आविश्कारक डॉक्टर ओलिवर था वो भारत था ओलिवर ने आके यहां सिखा था और एक दो रोचक बाते मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारे भारत के बारे जो दुनिया की हमने दिया है क्या क्या हमने दिया है दुनिया को थोड़ा तकनीकी पे आता हूँ लोहा बनाने की जो टेकनीक है वो पूरी दुनिया को भारत में सिखाई है और लोहे से भी एक अच्छा शब्द अगर मैं बोल सकूँ तो स्टील बनाने की जो तकनीक है वो सारी दुनिया को हमने सिखाई ये कहते हुए मुझे बहुत गर्व है आपको भी थोड़ी देर में ये गर्व की अन्भूती होगी सारी दुनिया को स्टील बनाना सबसे पहले भारत में सिखाया दुनिया में सबसे पहले स्टील भारत में बना और स्टील आप जानते हैं बहुत complicated technology है आज अगर आप स्टील बनाने की किसी भी factory को देखने जाएं और उस technology को समझने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कच्चे लोहे से लोहे के आयसक से आईरन ओर से स्टील बनाना आसान काम नहीं है बहुत मुश्किल काम है और वो technology इस देश में बहुत साल पहले विक्सित हुई है एक अंग्रेज आया हमारे देश में जिसने सर्वेक्षन किया सब्च्रेसो पंचानवे में उस अंग्रेज के सर्वेक्षन के कुछ वाक्य सुनाता हूँ आप अंग्रेजी में उसने लिखा मैं आपको हिंदी में सुना रहा है वो कहता है कि भारत में स्टील बनाने का काम पिछले पंद्रेसो साल से हो रहा है सत्रेसो पंचानवे माने अठारेसो मान लो और अठारेसो से पंद्रेसो साल घटा दो तो तीसरी शतावदी से ईसा के जनम के तीन सो साल के बाद क्या समय निकलता है तीसरी शतावदी से इस देश में स्टील बनाने का काम हो रहा है वो कहता है कि मैंने जो सर्वेक्षन भारत में किया है भारत का पश्रमी भारत आप जानते हैं ये महाराश्च्र, ये गुजरात, और थोड़ा मद्द्यप्रदेश का इलाका और वो कहता है भारत का पूर्वी इलाका बंगाल है, आसाम है, उडीसा है, जारखंड उसमें आता है और थोड़ा सा दक्षणी इलाका, तीन इलाके की बात कर रहा है तो इन तीन इलाकों में मैं घूमा हूँ और अब तक मैंने भारत में स्टील बनाने के 15,000 छोटे फैक्टरी चलते देखे अपनी आँखों की वरन कर रहा हूँ किरा अब तक मैं घूमा हूँ इतने इलाके में 15,000 छोटी फैक्टरी यां Small scale factories उसने लिखा है 15,000 छोटी फैक्टरी यां स्टील बनाने की भारत में चल रही है 1750 और वो कहता है कि हर फैक्टरी में एक दिन में 500 किलो तक स्टील आराम से बनता है और वो कहता है कि हर एक factory 24 गंटे चलती है और उसमें मजदूरों की तीन पालियां है 8-8 गंटे की तीन पाली में काम होता है 24 गंटे factory चलती है और ये factory को जो सबसे महतुपूर उपकरण लगता है वो लोहा गलाने वाली भटी है जिसको आज हम अंग्रेजी में कहते हैं ना blast furnace कच्चा लोहा है वो blast furnace में डाला जाता है फिर blast furnace में तापमान बढ़ाया जाता है 1500 degree centigrade 1400 degree centigrade जब तापमान पहुचता है तब लोहा पानी की तरह से उबलता है फिर उसको निकाला जाता है फिर ठंडा किया जाता है फिर उसमें निकल क्रोमियम जैसी चीज़ें मिला के स्टील तयार होता है तो वो कह रहा है कि जो सबसे महतुपूर फैक्टरी का उपकरन है वो है भट्टी blast furnace और वो कहता है कि मैंने हिसाब निकाला है कि भारत में स्टील बनाने वाली किसी भी फैक्टरी की जो blast furnace है उसको बनाने का खर्चा सिर्फ 15 रुपए आता है और ये 15 रुपए का आखड़ा है 1795 का आज के हिसाब से अगर आप इस आखड़े को समझने की कोशिश करेंगे तो 300 का गुणा कर दीजे तो 15 में 300 का गुणा कर दीजे तो 15 रुपए ती 45 माने 45 रुपए में blast furnace बनके तयार हो जाती है फिर वो कह रहा है कि एक blast furnace एक दिन में आराम से एक टन लोहा बना लेती है इस्टील बना लेती है और वो कहता है कि एक टन स्टील बनाने में भारत के जो कारीगर हैं उनका खर्चा मात्र 80 रुपए आता है एक टन का माने हो गया 1000 किलोग्राम 1000 किलोग्राम स्टील बनाने का खर्चा 80 रुपए तो आप जरा कलपना करिए एक किलो स्टील बनाने का खर्चा 80 पैसे और आपको मालूम है इस समय एक किलो स्टील कितने में बनता है? 40 रुपई सत्रासो पंचानवे में हम भारत्य तकनीक से स्टील बनाते थे तो एक किलो स्टील बनाने का खर्चा 80 पैसे आता था अब यूरोप के देशों की नकल करी हुई तकनीक से हम स्टील बनाते हैं और एक किलो स्टील बनाने का खर्चा आता है चालीस रुपए आप बताओ टेकनोलोजी वो सुपर्व थी या आज की सुपर्व और आगे लिखता है वो कि हमारे देश में ये स्टील बनने में जो छोटी फैक्टरियां हैं वो दस घंटे लगाती है और दस घंटे में स्टील बनके तयार हो जाता है और वो कहता है कि सभी पंद्रे हजार जो स्टील बनाने की फैक्टरियां है इनमें एक दिन में साथ हजार पाँच सो मीट्रिक टन लोहा बनता है और एक साल में लगबग साड़े सताइस लाख मीटरिक टन लोहा तैयार होता है माने स्टील तैयार होता है और इस स्टील की सरीया बनती है और ये सरीया भारत से यूरोप में बिकने के लिए जाती है और भारत का स्टील यूरोप के बाजारों में प्रीमियम प्राइस पर बिकता है माने सबसे महंगी कीमत पर बिकता है क्योंकि भारत के स्टील की तुलना में दुनिया का कोई स्टील ठहरता नहीं और अंत में वो लिख रहा है अपनी डाइरी में कि भारत का स्टील यूरोप के बाजारों में जब बिकता है तो भारत के व्यापारी उस स्टील के बदले में अगर सोने की मांग करें तो भी व्यापारी सोना देने को तैयार होते हैं क्योंकि उस क्वालिटी का स्टील दुनिया में कोई नहीं बना सकता है और वो कई बाते कह रहा है, एक बात कह रहा है, कि भारत के स्टील को प्रीमियम प्राइज क्यों मिल रहा है दुनिया के बाजार में, तो कहता है कि भारत का स्टील ऐसा अद्बुत है, जिसमें जंग नहीं लगता, और आप जानते हैं, भारत में इस तरह का स्टील बनाने की ह बजारों साल से परंपरा है जिसमें जंग नहीं लगता आप जाएए महरौली नाम का एक गाओं है दिल्ली में उसे देखकर आएए वहां एक लोह इस्तंब खड़ा हुआ है सैकडों साल से बारिश में भीग रहा है और सैकडों साल से हवा के थपेड़े खा रहा है लेकिन उ एक इंच मात्र अभी तक जंग नहीं लगा है ये भारती स्टील की क्वालिटी का नमूना है तो जो अंग्रेज कह रहा है ना कि भारत का स्टील प्रीमियम प्राइस पे विकता वो कहता है इसलिए विक रहा है क्योंकि ये सबसे अच्छी क्वालिटी का है और वो कहता है कि सो गुना जादा आता हम 80 रुपए का एक तन स्टील बना लेते हैं और स्वीडन में 8,000 रुपए का एक तन स्टील उस समय बनता है 375 और वो कहता है कि भारत वासियों को अपनी इस कला पर और अपनी इस हुनर पर गर्व होने की जरूरत है कि सारी दुनिया में जब कोई नहीं जानता वो तकनीक उनको आती है और अंत में वो कहता है कि भारत की जो स्टील बनाने की ब्लास्ट फरनेस है जो भटी है वो इतनी हलकी है कि उसको बैलगाडी में रखके कभी भी एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर ले जा सकते है दूसरे से तीसरे इस्थान पर ले जा सकते है वो कहता है यह पोर्टेबुल है मूवेबुल है जबकि यूरोप के देशों की जो भटियां है वो इस्थाई है उनको उखाड कर कहीं नहीं ले जा सकते अगर उखाडना पड़ता है तो भट्टी तूट जाती है लेकिन भारतवासी इतने हुनरमंद है इतने कौशल वाले है कि भट्टी बनाते हैं उसको बेल गाड़ी में रखके एक गाउं से दूसरे गाउं ले जाते हैं और फिर वो कहते हैं कि ये भारतवासीों को कितना ग्यान है कि एक साधरन सी भट्टी में 1400 डिग्री तापमान पैदा कर लेते हैं आप जानते हैं 1400 डिग्री तापमान पैदा करना आसान काम नहीं है बहुत मुश्किल काम है और ये भी तब 17 शताबदी में आज तो हम बिजली की मदद से चाहें तो 2000 डिग्री 3000 डिग्री तक जा सकते हैं लेकिन जब बिजली नहीं थी तब हम 1400 डिग्री का तापमान पैदा कर सकते थे और वो कहता है कि इसके लिए एक सबसे बड़ा कारण है कि भारत में सबसे अच्छे किसम के लोहा मिलता है और सबसे अच्छे किसम का कोईला मिलता है उस कोईले और लोहे के सम्मिश्रन से ये स्टील बनता है कोईला 1400 डिग्री तापमान पैदा कर देता है और लोहा उसमें गल जाता है और स्टील बना दे तो स्टील बनाना सारी दुनिया को हमने सिखा ये जो अंग्रेज है जो आया भारत में सर्वेक्शन किया इसने सीखा और सीखने के बाद ये लंदन गया लंदन में जाके इसने की स्कूल खोला मेटलर जी का स्कूल खोला उसमें स्टील बनाना इंग्रेजों को सिखाया और फिर दुरभागे से इसी के नाम से दर्ज हो गया कि स्टील का सबसे पहला बनाने वाला ये अंग्रेज लेकिन उसने भारत से सीखा है ये बात अभी दर्ज होना बाकि एक दो और उधारन देता हूँ हमने दुनिया को और क्या-क्या दिया है सारी दुनिया में इस समय किसी को मैं पूछू कि सबसे पहला हवाई जाज किसने बनाया तो हम لے दे के एक नाम लेते हैं राइट ब्रधर्स ने बनाया और उनके नाम से दर्ज है ये आविशकार सत्रे दिसम्बर सन नीस सोतीन को अमेरिका के कیरॉलीना के समुद्र ठट पर राइट ब्रदर्स ने पहला हवाई जाज बना कर उड़ाया जो 120 फिट उड़ा और गिर गया और उसके बाद फिर आगे हवाई जाज की कहानी शुरू होती है तो हम बच्छपन से ये पढ़ते आए है कि 17 दिसंबर 1903 में पहली बार हवाई जाज बना और उड़ा कि 1903 से कई साल पहले सन 1895 में हमारे देश के एक बहुत बड़े विमान वेग्यानिक ने हवाई जाज बनाया और मुंबई की चौपाटी के समुर्ध तट पर उड़ाया और वो 1500 फिटू पर उड़ा और उसके बाद नीचे गिरा जिस भारतिय वेग्यानिक ने ये करामात की उनका नाम था शिवकर बापूजी तल्पदे मराटी व्यक्ति थे अगर आप मुंबई से परचित हों तो मुंबई में एक छोटा सा इलाका है उसको चीरा बाजार कहते है वहाँ उनका जन्म हुआ और पढ़ाई लिखाई की एक गुरू के सानिद में रहके संस्कृत शास्त्रों का अध्यन किया अध्यन करते समय उनकी रूची पैदा हो गई और हमारे देश में विमान शास्तर के जो सबसे बड़े वेग्यानिक माने जाते हैं वो महर्शी भरद्वाज है महर्शी भरद्वाज ने विमान शास्तर की सबसे पहली पुस्तक लिखी है उस पुस्तक के आधार पर फिर सेकड़ों पुस्तक हैं लिखी गई विमान शास्तर की सबसे पहली पुस्तक महरशी भरद्वाज की है विमान शास्तर की और भारत में वो जो पुस्तक उपलब्द है सबसे पुरानी पुस्तक वो पंद्रह सो साल पुरानी है महरشی भरद्वाज तो उसके भी बहुत साल पहले हुए तो महरशी भरद्वाज ने विमान शास्तर पे सबसे जादा शोध किया ये जो शिवकर बापुजी तलपदे थे इनके हाथ में महरशी भरद्वाज की वो पुस्तक लग गई विमान शास उस पुस्तक को आद्यो पांत उन्होंने पढ़ा उस पुस्तक के बारे में उन्होंने कुछ रोचक बातें कहीं है एक बात उन्होंने कहीं कि इस पुस्तक के आठ अध्यायों में विमान बनाने की तक्नीकी का ही वरनन है आठ अध्याय और वो कहते हैं कि आठ अध्याय में 100 खंड हैं जिनमें विमान बनाने की टेक्नोलोजी का विस्तार से वरणाने फिर आगे कहते हैं कि महरशी भरद्वाज ने अपनी पूरी पुस्तक में विमान बनाने के 500 सिद्धान्त लिखे आप इस बात को जड़ा फिर से सुनिएगा एक सिद्धान्त पर पूरा विमान बन जाता है ध्यान दीजेगा एक सिद्धान्त होता है एक प्रिंसिपल होता है उस पर इंजन बन जाता है और विमान बन जाता है ऐसे पाँच सो सिध्धान्त लिखे हैं मेरशी बरद्वाज ने माने पाँच सो तरह के विमान बनाई जा सकते हैं हर एक सिध्धान्त पर और उस पुस्तक के बारे में तल्पदे जी लिखते है कि ये पाँच सो सिध्धान्तों के तीन हजार शलोक है विमान शास्त्र में तीन हजार श्लोक है और वो कहते हैं आप जानते हैं यह जो टेक्नॉलजी होती है यह जो तक्नीकी होती है उसका एक प्रोसेस होता है एक प्रक्रिया होती है और हर एक तक्नीकी की एक विशेश प्रक्रिया होती है तो महरशी भरद्वाज ने 32 प्रक्रियाओं का वर्नन किया है 32 तरहे से 500 किसम के विमान बनाए जा सकते हैं इस बात को जरा समझिएगा मुझे देर में समझ में आई 32 तरीके हैं 500 तरहे के विमान बनाने के माने एक विमान बनाने के 32 तरीके दो विमान बनाने के 32 तरीके 500 विमान बनाने के 32 तरीके उस पुस्तक में हैं विमान शास्तर 3000 शलोक है 100 खंड है और 8 अध्या है कितना बड़ा ग्रंत है ये इस ग्रंत को शिवकर बापुजी तल्पदे ने पढ़ा अपने विद्यारती जीवन से और पढ़ कर पढ़ कर परीक्षण किये और परीक्षण करते करते 1895 में वो सफल हो गए और उन्होंने पहला विमान बना लिया और उस विमान को बना लिया तो उन्होंने उसको उड़ा कर भी दिखाया और उसको देखने के लिए भारत के बड़े बड़े लोग गए हमारे देश के उस समय के एक बड़े व्यक्ति हुआ करते थे महादेव गोविंद रानाडे जो अंग्रेजी नियाए व्यवस्था में जज की हैसियत से काम किया करते थे मुंबई हाई कोट में तो रानाडे जी गए उसको देखने के लिए बड़ोद्रा के एक बड़े राजा हुआ करते थे गायक वाड करके वो गए उस विमान को देखने के लिए ऐसे बीसीओं बड़े लोगों के सामने और हजारों लोगों की उपस्थتिए में शिवकर बापू जी तलपदे ने अपना विमान उड़ाया और हैरानी की बात ये थी कि उस विमान को उन्हों ने उड़ाया उसमें खुद नहीं बैठे बिना चालक के उड़ा दिया उसको माने आप समझे कि उस विमान को उड़ाया होगा तो कंट्रोल सिस्टम तलपदे जी के हाथ में है और विमान हवा में उड़ रहा है और ये बात 1895 में हो रही है आज की दुनिया की बात नहीं हो रही है और उस विमान को उड़ाते उड़ाते 1500 फिट तक वो लेके गए फिर उसके बाद उन्होंने उसको उतारा और बहुत सकुशल उतारकर उसको जमीन पे खड़ा कर दिया माने वो विमान तूटा नहीं उसमें आग लगी नहीं उसके साथ कोई दुरगटना हुई नहीं उड़ा पंद्रस फिट तक गया फिर नीचे कुशलता से उत्रा और सारी भीड में तल्पदेजी को कंदों पर उठा लिया महराजा गायक वाड ने उनके लिए इनाम की घोशना की एक जागीर उनके लिए घोशना कर दी कि ये पूरी जागीर इनको दिमगा और गोविंद रानाडे जी जो थे वहाँ पर उन्होंने गोशनाई की बड़े बड़े लोगों ने गोशनाई की तल्पदे जी का ये कहना था कि मैं ऐसे कई विमान बना सकता हूँ मुझे पैसे की कुछ जरूरत है आर्थिक रूप से मेरी अच्छी इस्थती नहीं है तो लोगों ने इतना पैसा इकठा करने की गोशना की कि आगे तो उनको कोई जरूरत नहीं थी लेकिन तब ही उनके साथ एक धोका हुआ धोका क्या हुआ अंग्रेजों की एक कमपनी थी उसका नाम था रैली ब्रदर्स करके वो आई उनके पास तलपदे जी के पास और तलपदे जी को कहा कि ये जो विमान आपने बनाया है इसका ड्रॉइंग हमें दे दीजे तलपदे जी ने कहा कि उसका कारण बताईए तो उनके का कि हम आपकी मदद करना चाहते है आपने ये जो आविशकार किया है इसको सारी दुनिया के सामने लाना चाहते है आपके पास पैसे की बहुत कमी है हमारी कमपनी काफी पैसा इस काम में लगा सकती है लिहाजा हमारे साथ आप समझोता कर लीजे और इस विमान की डिजाइन दे दीजे तल पदे जी भोले बाले सीधे साधे आदमी मान गए और कमपनी के साथ उन्होंने एक समझोता कर लिया उस समझोते में कि रैली ब्रदर्स जो कमपनी थी इसने क्या किया पूरा विमान का मॉडल उनसे ले लिया ड्रॉइंग ले ली डिजाइन ले ली और उसको लेकर ये कमपनी लंदन चली गए और लंदन के बाद उस समझोते को वो कमपनी भूल गई और वही ड्रॉइंग और वही डिजाइन फिर अमरीका पहुँच गई फिर अमरीका में राइट ब्रदर्स के हाथ में आ गई फिर राइट ब्रदर्स ने वो बिवान बना के अपने नाम से सुवारी दुनिया में रेजिस्टर करा लिया और तल्पधे जी की गलती क्या थी उनको चाला की नहीं आती थी ग्यान तो बहुत था उनके पास ये भारत वाली सबसे बड़ी जो समस्या मुझे समझ में आई है 12-15 साल में कि हमको सब ग्यान आता है सब तकनी की आती है सब आता चाला की नहीं आती एक वो गाना है ना सब कुछ सीखा हमने ना सीखी होशे आरी ये भारत वासियों पे फिट है बिलकुल और ये अंग्रेजों को और अमरीकियों को कुछ नहीं आता सिर्फ चाला की आती है उनके पास ना ग्यान है ना उनके पास कोई आधार है उनको एकी चीज आती है चाला की और चाला की में वो नमबर वन है किसी का दुनिया में कुछ भी नया मिले उसकी चाला की करके अपने पास ले लो और अपने नाम से उसको प्रकाशित कर दो ये हुआ शिवकर बापुजी तलपदे ने 1895 में बनाया हुआ विमान सारी दुनिया के सामने अब ये गोशित करता है कि विमान सबसे पहले अमरीकी ब्रदर्स राइट ब्रदर्स ने बनाया 1903 में बनाया 17 दिसंबर को दिखा उससे कई साल पहले अगर आप साल ही जोड़ेंगे तो कम से कम 8 साल पहले भारत में विमान बन चुका था और सारे देश के सामने वो दिखाया जा चुका था अब हमें इस बात के लिए लड़ाई करनी है अमरीकियों से और यूरोपियन लोगों से कि ये तो हमारे नाम ही दर्ज होना चाहिए और रेली ब्रदर्स कम्पनी ने बेइमानी और बदमाशी की थी समझोते के बाद उसका उस कम्पनी को हरजाना देना चाहिए क्योंकि समझोता करने के बाद बेइमानी की थी हम भारतवासी कुछ इसी तरह की चीजों में पीछे रह गए वरना हम दुनिया में आज अगर थोड़ी चाला की हमने सीखी होती थोड़ी होशियारी हमको आ रही होती तो ये विमान बनाने का श्रेत तलपदे जी के नाम ही रहता ये रैली ब्रदर्स की चोरी और फिर राइट ब्रदर्स तक उसका पहुँचना ये नहीं हो पर और बाद में तलपदे जी मरत्यू हो गई और उनकी मरत्यू के बाद सारी कहानी खतम हो गई उनकी तो मरत्यू के बारे में भी शंका है उनकी हत्या की गई और धर्ज कर दिया गया कि उनकी मरत्यू हो गई और ऐसे व्यक्ति की हत्या करना बहुत स्वाभाविक है जिसके नाम दुनिया में इतना बड़ा आविशकार होने की संभावना हो बहुत स्वाभाविक है तो अगर हम फिर से वो पुराने दस्तावेज ढूनें खोलें और फाइल को फिर से देखें तो पता चल जाएगा और दूद का दूद पानी का पानी सारा सच दुनिया के सामने आ जाए हम चाहते हैं कि भारत स्वाभिमान इस काम को अपने हाथ में ले और तल्पदे जी की हत्या की जांच हो फिर से और उनके दौरा किये गए आविशकार को सारी दुनिया में माननिता मिले कि राइट ब्रदर से आठ साल पहले किसी भारतवासी ने विमान बनाया और सारी दुनिया में उड़ाया उसका और एक दो छोटी बातें बताता हूँ हमने जो दुनिया को दी है मैं थोड़ा खगोल शास्तर के विशह में आप से बात करना चाहता हूँ हम खगोल शास्तर के बारे में कोई भी ग्यान जैसे सौर मंडल है, सूरज है, प्रत्वी है सूर के बहुत सारे ग्रहे हैं, ग्रहों के बहुत सारे उपग्रहे है इन सब के बारे में जो भी ग्यान पाते हैं या हमने जो पढ़ा है बच्पन से तो दो ही नाम हम जानते हैं एक तो कौपर निकस और दूसरा गेली लियो प्रत्वी है, सूरी है, प्रत्वी और सूरी के बीच में कोई दूरी है प्रत्वी और सूरी के बीच में कोई आकरशन है प्रत्वी और सूरी के अलावा दूसरे ग्रहों के आपस के कोई आकरशन है ये सारा ग्यान हम दो ही लोगों के नाम से पढ़ते हैं आपको याद होगा एक तो कौपर निकस दूसरा गेली लियो कौपर निकस के ग्यान के आदार पर हम पढ़ते हैं प्रत्वी सूरी के चारों तरफ चक्कर लगाती है प्रत्वी अपनी धुरी पर भी गूमती है सूरी के चारों तरफ भी गूमती है अपनी धुरी पर गूमने से ये होता है सूरी के चारों तरफ गूमने से ये होता है ये सब बच्पन से हम पढ़ते आए कौपर निकस के नाम से या तो गैली लियो के नाम से अभी पता चल रहा है वो ये कि कौपर निकस और गैली लियो तो पैदा भी नहीं हुए थे उसके हजारों साल पहले ये ग्यान और ये सूत्र और ये सिद्दान भारत के सामने प्रस्तुत किये थे एक महान व्यक्ति उनका नाम था महरशी आरेबट उन्होंने सबसे पहले दुनिया को बताया कि ये सौर मंडल में सूरज इस्थित है और इस्थिर है प्रत्वी जो है इस्थिर नहीं है वो घूम रही है सूरज के चारो तरफ और वो अपने अक्ष पर भी घूम रही ये सबसे पहले महरशी आरेबट ने सारी दुनिया को बता उसके बाद उन्होंने जो सूत्र दिये उन सूत्रों के आधार पर प्रत्वी और सूरी के बीच की दूरी निकाली गई और आप हैरान हो जाएंगे महरशी आरेबट ने जो दूरी निकाल के दे दी वो दूरी को आज तक दुनिया का कोई खगोल शास्त्री चुनोती नहीं दे पाया आज तक नहीं दे पाया जितनी दूरी उन्होंने बता दी उतनी ही दूरी आज के वेग्यानिक बताते हैं प्रत्वी और सूरी के बीच के और तीसरी महत्त की बात महरशी आरेबट ने जो सारी दुनिया को बताई वो ये कि सूरे जो है ये निरापत नहीं है इसमें बहुत सारे काले धब्बे है और ये काले धब्बे की जो थियोरी है इसको स्टीफन हॉकिंग्स नाम के एक आदुनिक वेग्यानिक ने अपने नाम से लिखवा लिया है और वर्ड पेटेंट ले लिया है ब्लैक होल थियोरी आप में से कुछ लोग अगर थोड़ा फिजिक्स पढ़े होंगे तो आपने पढ़ा होगा ब्लैक होल थियोरी ये ब्लैक होल थियोरी को सारी दुनिया मानती है स्टीफन हॉकिंग्स की खोज है ब्लैक होल थियोरी लेकिन महरशी आरे बट्र ने स्टीफन ओकिंग्स के जनम से हजारों साल पहले बता दिया कि सूरज निरापद नहीं है इसमें ब्लैक होल्स हैं काले विवर हैं और वही उसके जीवन का कारण है इसके बाद और एक महत्व की बाद जो सारी दुनिया में महरशी आरे बट्र ने बताई जिसको दूसरे लोग अपने नाम से प्रकाशित करते रहे हैं वो ये कि हमारा जो सूरे है और सूरे के साथ दूसरे ग्रहों की जो इस्थती है तो सारे ग्रह सूरिके प्रकाश से प्रकाशित है दूसरे ग्रहों के पास अपना कोई प्रकाश नहीं है सूरिके प्रकाश से ही वो सब प्रकाशित है वो चाहे शनी हो, चाहे बुद्ध हो, चाहे शुक्र हो, चाहे चंद्रमा हो, चाहे मंगल हो ये सब सूरी के प्रकाश से प्रकाशित है सारी दुनिया को सबसे पहले महरशी आरिबट्र ने बताया है और इससे भी गहरी बात मैं आप से कहता हूँ महरशी आरिबट्र ने पता नहीं कैसे हजारों साल पहले कोई दुर्बीन बनाई होगी तब ही ये बता सकते हैं नहीं तो सवाल ही नहीं महरशी आरिबट्र ने बताया कि शनी के पांच उपग्रे हैं पूरी दुनिया को पता चला उसके बाद थोड़े दिन में उन्होंने अपनी कही हुई बात को संशोदित किया और कहा कि नहीं शनी के साथ उपग्रे हैं पांच नहीं है साथ है और गिन कर बताए उन्होंने और आपको मैं बताना चाहता हूँ ये गर्व की बात कि महरशी आरिबट्र ने हजारों साल पहले जो कह दिया कि शनी के साथ उपग्रे हैं आज के वैग्यानिक आठवा उपग्रे नहीं खोज पाए अभी तक शनी का वो साथ पही अठके हो और शायद खोज भी नहीं पाएंगे क्योंकि आठवा उपग्रे है ही नहीं होता तो वो खुदी बता के चले गए है अब मैं आपके ध्यान को आकरशित करना चाहता हूँ कि शनी के साथ उपग्रे को खोज लेना कैसे संभव है बिना दुरवीन के तो सवाल ही नहीं उठता हो ही नहीं सकता इसका माने बहुत साफ है कि महरशी आरे भट्ट ने दुनिया की सबसे पहली दुरवीन बनाई होगी और उससे देखकर ये बताया होगा और सारी दुनिया में दुरवीन बनाना लोगों ने उसकी नकल करके सीखा हो महरशी आरे भट्ट ने एक पुस्तक लिखी है बड़ी पुस्तक है ब्रहत सहिता उसका नाम है और एक दूसरी पुस्तक है आरे भट्ट सहिता उसका नाम है इन दोनों पुस्तकों में सैकनों नहीं हजारों हजारों सूत्र हैं सूरच के बारे में चंद्रमा के बारे में और दूसरे ग्रहों के सूरच के अंतर संबंदों के बारे में और आप जानते हैं सबसे पहले दुनिया में ग्रहन के बारे में चंदर ग्रहन होगा, सूरी ग्रहन होगा, इस्तिती को होगा, इस दिनांग को होगा, इस साल में पड़ेगा. ये सारे के सारे ठीक ठीक गणना है सबसे पहले शुरू किया महरशी आरेवट्ट ने शुरू महरशी आरेवट्ट की शुरू की गई गणना है चंदर ग्रहन की, सूरी ग्रहन की हजारों साल ग्रहन की बिलकुल सच साबित हुई और उसके आधार पर पंचांग विक्सित हुआ और आपको एक और गहरी बात बताना चाहता हूं महरशी आरिवट्टे के बारे में कि उन्होंने सूर्च का प्रत्वी का दूसरे ग्रहों का जब अध्यन किया बारी की से गहराई से और उन्होंने देखा कि प्रत्वी अपनी धुरी पे भी गूम रही है और सूरी के चारों तरफ भी घूम रही है तो प्रत्वी की अपनी धुरी पर घूमने से दिर्टा है और दिन रात हो रहे हैं तो दिन कितने घंटे का हो रहा है रात कितने घंटे की हो रही है और बारी की से करते करते उन्होंने साथ दिन निर्धारित कर दिये और वो साथ दिन है रविवार, सोमवार, मंगलबार, बुदवार, प्रहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार ये जो साथ दिन महर्शी आरिभट्टों ने हजारों साल पहले निश्चित कर दिये सारी दुनिया अभी तक आठवा दिन नहीं खोज पाई है जो साथ उन्होंने हजारों साल पहले कह दिये वही साथ दिन पूरी दुनिया इस्तेमाल कर रहे है और आपको हरानी होनी चाहिए ये जानकर कि कोई कृशियन है तो, कोई मुसल्मान है तो, कोई यहूदी है तो, कोई बौद्ध है तो, कोई पार्सी है तो, कोई हिंदू है तो, या किसी भी संप्रदाय का है, वो इनी साथ दिनों को मानता है रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुदवार, विस्थवार, शुक्रवार, शनिवार बस अंतर इतना है कि उसको अपनी अपनी भाशा में उन्होंने भाशांतर कर लिया है अंग्रेजों ने रविवार का संडे कर दिया सोमवार का मंडे कर दिया मंगलवार का ट्यूस डे कर दिया बुदवार का वेडनेस डे कर दिया गुरुवार का थेस डे कर दिया शुक्रवार का फ्राइडे कर दिया शनीवार का सेटर डे बस इतना ही किया है भाशांतर ही किया है बाकी कोई मूल बदलाव अंग्रेज नहीं कर पाए और अंग्रेजों के आगे पीछे की सब्विताओं ने भी उसको वैसे का वैसे ही स्विकार किया यूनान की पूरी सब्विता ने यही स्विकार किया रवी सो मंगल बुद्ध शुक्रशनी ही है और ये भारत की देन है सारी दुनिया की सब्विताओं को जिसमें वो एक कदम भी आगे हमसे बढ़ नहीं पाये है जितना हमने खोज के बता दिया वहीं पर पूरी दुनिया रुकी हुई है अभी तब बहुत बड़ा योगदान है महर्शी आरे भट का इस खगोल शास्तर की दुनिया और एक दो छोटी बातें बताता हूँ कि महर्शी आरे भट का एक और बहुत बड़ा योगदान है सारी दुनिया के लिए गनित का गनित के बारे में दो तीन रोचक तथ्थे मैं आपको कहना चाहता हूँ गनित में जो त्रिकॉण मिती होती है न आपने तो पड़ा होगा बच्पन में हम लोग अंग्रे जी में उसको ट्रिग्नोमेट्री कहते हैं यह जो ट्रिकॉण मिती है यह जो ट्रिग्नोमेट्री है यह महर्शी आरे भट की खोज है उन्होंने सबसे पहले त्रिकोन मिती दिया है पूरी दुनिया को जानने समझने और सीखने के लिए और आप जानते हैं इसी त्रिकोन मिती को आधार बनाकर दुनिया में सारा निर्मान कारे चलता है त्रिकॉन मिती अगर आप जानते नहीं है तो आप किसी भी निर्मान कारी में लग नहीं सकते तो सारी दुनिया के निर्मान कारी का आधार और प्रश्ट भूमी महर्शी आरिभट की देन है त्रिकॉन मिती जो उन्होंने समझाई सारी दुनिया गणित में त्रिकोनमिती का आविश्कार भारत में हुआ है फिर इसी तरह एक महान महर्शी हुए भासकराचारे उन्होंने गणित की सबसे पहली पुस्तक लिखी लीलावती जिसका नाम है लीलावती जो थी वो महर्शी भासकराचारी की बेटी थी तो अपने बेटी के नाम पर, बेटी को जो वो सिखाते थे गणित में, वही सब उन्होंने लिखा पुस्तक में और लिलावती के बारे में कहा जाता है कि वो इतनी कुशागर बुद्धी थी, इतना तीवर बुद्धी वो बेटी थी, कि पेड़ के पत्ते गिन सकती थी और जब भी उसको पेड़ के पत्ते गिनने के लिए कहा गया तो वास्तम में उतने ही पत्ते निकलते थे जितने होते थे और उसको कहा जाता था कि तुमारी बुद्धी बहुत तेज चलती है तो कहती थी वो पिता जी की क्रपा है उन्होंने मुझे गनित सिखाया पेड़ के पत्ते गिलने ना कोई आसान काम नहीं है ये कुछ ऐसा ही काम है कि आस्मान में तारे गिलने ना और लीलावती इसमें सिद्धस थी उस लीलावती के नाम से पुस्तक प्रकाशित हुई महर्शी भाशकराचारी की गनित की पहली पुस्तक और सारी दुनिया ने उस पुस्तक को आधार बनाकर अपने हाँ गनित का कोर्स बनाया है सिलेवस बनाया आपको हैरानी होगी जानकर दुनिया के बहुत सारे देशों ने अपने गनित का सिलेवस लीलावती के आधार को बनाया ऐसे ही एक महान हमारे देश में गण तक ये हुए उनका नाम था महर्शी ब्रह्मु गुप्त इन्होंने सारी दुनिया को सबसे पहले सिखाया जोड़ना, घटाना, गुणा करना और भाग करना ये अंक गणित का जो चार हिस्सा है जोड़, घटाना, भाग और गुणा ये सबसे पहले महर्शी ब्रह्मु गुप्त ने पूरी दुनिया को सिखाया और इसके लिए उन्होंने शास्त्र निर्मान किया और महर्शी ब्रह्मु गुप्त के ही नाम ये खोज है कि वर्ग करना और वर्ग मूल करना घटान करना, घटान मूल करना ये भी उन्होंने सबसे पहले सूत्र दिया दुनिया को सीखने के और जो बीजगनित हम पढ़ते हैं जिसको हम आजकल अलजबरा कहने लगे हैं ये अलजबरा पूरा का पूरा महर्शी ब्रह्मु गुप्त की देन है हमारा आजका इलजबरा और उसका सलेवस महर्शी ब्रह्मु गुप्त के लिखे हुए पुस्तकों पर आधारित है सारा कसर इसी तरह से एक प्रमे होती है, एक थियोरम है वो हम लोग पढ़ते हैं बच्पन में नौवी दस्वी कक्षा से लेके बारवी तक हम उसका इस्तेमाल करते हैं वो थियोरम को पाइथागोरस थियोरम कहते हैं पाइथागोरस का जन्म हुआ इसा से आठ शताबदी पहले और इसा के पंद्रवी शताबदी पहले के भारत के गुरकुलों के रिकॉर्ड्स बताते हैं कि पाइथागोरस हमारे हाँ था हम उसको बोधायन प्रमे के रूप में पढ़ते थे बोधायन एक महर्शी हुए उनके नाम से वो प्रमे पढ़ाई जाती थी भारत में इसा के जन्म के पंद्रे शताबदी पहले माने आज से लगबग साड़े तीन हजार साल पहले वो प्रमे भारत में पढ़ाई जाती थी बोधायन प्रमे के नाम से और वो प्रमे क्या है कर्ण का वर्ग बरावर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग हिंदी में कहते हैं न हाइपोटिनियूस का स्क्वाइर पर्पेंडिकुलर और बेस के स्क्वाइर के एडिशन के बरावर तो कर्ण का वर्ग बरावर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग ये जो हम पढ़ते हैं ये सबसे पहले बोधायन महर्शी की देन है जिसके आधार पर सारी दुनिया ने सीखा पाइथा गोरस ने बेहिमानी करके और चालाकी करके इसको अपने नाम से प्रकाशित करवा लिया और वो आज तक सारी दुनिया इसी ब्रह्म में जी रही इसी तरह से मैथमेटिक्स में मॉडर्न मैथमेटिक्स में एक थियोरम इस्तेमाल होती है bainomial theorem अगर थोड़ा गणित आपने उचिस्तर का पढ़ा होगा तो आपको तुरंत ये नाम ध्यान में आएगा bainomial theorem जो दुपदप्रमेए है वो सारी दुनिया को सबसे पहले भारत ने दिये और ये bainomial theorem भी 미र्शी आरेभट की देन है सारी दुनिया और इसी तरह से हमारे भारत में एक विशे चलता है गनित में जिसको मौडर्न मैथमेटिक्स के नाम से आजकल कहने लगे हैं केलकुलस और उसके दो हिस्से हैं इंटीग्रल केलकुलस डिफरेंशियल केलकुलस ये integral calculus सबसे पहले भारत में लाया जिस महरशी ने उनका नाम था मादवाचारे और differential calculus पूरी दुनिया को सिखाया जिन महरशी ने उनका नाम था भासकराचारे differential calculus का आज का पूरा syllabus भासकराचारे जी की पुस्तक को सामने रख लो तो समझ में आ जाता है और मादवाचारे जी की जो गणित की पुस्तक है उसको पढ़कर differential वो integral calculus पढ़ो बिल्कुल साफ समझ में आ जाता है और गणित में सबसे ज़्यादा शोद दुनिया में हुआ है तो वो भारत में हुआ है भारत के बाद दूसरे नमबर पर सबसे बड़े गणित ये माने जाते हैं दुनिया में वो French लोग हैं फ्रानसी सी लोग इस बात को स्वीकार करते हैं कि गणित अगर हमने सीखा है और दुनिया ने सीखा है तो वो भारत से सीखा है और गनित की जो मूल बात है शून ने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो जिसको हम नंबर सिस्टम कहते हैं ये सारी दुनिया को भारत की देने और आपने मेरे व्याक्षान के पहले वो जो गीत सुना जब जीरो दिया मेरे भारत ने वो सच है सारी दुनिया को शून ने फिर एक, फिर दो, फिर नो तक की गिंती हमने सिखाई और जो गिंती सिखाएगा वही गनित बनाएगा गनित तो उसी को आएगा जिसको गिंती आएगी जिनोंने गिंती गिनी है और जिनोंने गिंती पड़ी है वही गणित बना सकते हैं और गणित सिखा सकते हैं तो भारत ने सारी दुनिया को गिंती दी है गणित दिया है गणित के सूत्र दिये है और कुछ गणित के सूत्रों के बारे में तो आप सब जानते हैं वैदिक गणित का नाम आपने सुना है वैदिक गनित के सूत्र, सप्त्र सूत्र है इन सूत्रों को जो सीख लेगा वो गनित का इतना बड़ा पंडित हो जाएगा कि कैलकुलेटर से ज़्यादा तेज कैलकुलेशन वो कर पाएगा कुछ भारतवासी सारी दुनिया में अपना चमतकार दिखाते रहते हैं गनित का एक बहन जी है, एक माता जी है नाम नहीं लेना चाहता उनका आप सब समझ जाएंगे एक मिनिट में वो पूरी दुनिया में प्रवास करती है और बड़े-बड़े शो करती है लाखों रुपए उस शो के वो लेती है एक एक व्यक्ति उस शो में जाए तो हजार और रुपए की टिकिट खरीदता है डॉलर्स में खरीदता है और वो माता जी सबको यहीँ बताती है गनित के सूत्र और चमतकार एक तरीके से बताती है दसंक का कुछ संख्या लिख दो और दसंक की एक संख्या लिख दो दोनों का गुणा कर दो कैल्कुलेटर जितनी देर में बताएगा वो माताजी उसके पहले बता देती और लाखों डॉलर बरसते हैं उनके उपर वो कुछ भी नहीं है वैदिक मैथमेटिक्स के सूत्र है कोई सीख लेगा तो वो बता देगा उसमें कौन सी खास बात है और उनके बारे में अख़वारों में बड़ा बड़ा विज्यापन आता है जिनका दिमाग कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज चलता है जिनके गणित की गणनाएं कम्प्यूटर से ज़्यादा तेज है ऐसी माता जी का व्याख्यान सुनने आईए या दर्शन करने आईए मैं सोचता हूँ कि ऐसी तो सभी माताएं हो सकती है सभी बहने हो सकती है सभी भाई हो सकते है बस बैदिक गनित के वो 17 सूत्र सीखने की देर है और वो सूत्र अगर आपको सीखने हो तो पुस्तके उसकी बाजार में उपलब्द है मेरी आपको एक विनम्बर प्रात्ना है वो ये कि आपके गर में छोटे-छोटे बच्चे हैं उनको वो सूत्र जरूर सिखा दीजे गनित उनको रोचक हो जाएगा हमारे देश के बच्चों को गनित में ही सबसे ज़्यादा बोरियत आती है क्योंकि आज जो हम गनित सीखते और सिखाते हैं वो अंग्रेजों के तरीके से सीखते हैं और अंग्रेजों के तरीके से सिखाते हैं उसमें रस बिलकुल नहीं है लेकिन यह जो बैदिक गणित लिखा गया है इसको सीखने में इतना रस है कि आप 90 साल के भी हो जाएं तो भी आप वैसे ही सीखेंगे जैसे 15-17 साल के बच्चे सीखते हैं हमारे भारत में सिख्षा के बारे में जो सबसे गहरी बात है कि सिख्षा को रस पूर्ण बनाके सिखाना हस्ते हस्ते सिखा देना खेलते खेलते सिखा देना गाना गाते गाते सिखा देना गीत गाते गाते सिखा देना दुनिया में कहीं नहीं है तो वैदि गणित के सूत्रों को आप सीखें बहुत अच्छा हो नहीं तो अपने बच्चों को जरूर सिखाएं पुस्तकें बाजार में उपलब दें उनसे आप आसानी से कर सकते और मेरा तो कहना है कि आप सीखकर दूसरों को सिखाने का अव्यान चला सकते है कम से कम ये जो तिलिस्म बना हुआ है दो तीन लोगों के नाम पर कि वो गणना करते हैं कम्पीटर से ज़्यादा तेज मैं चाहता हूँ भारत स्वाविमान का हर कारी करता वो भाई ओ या बहन कम्पीटर से तेज गणना कर सकता है अगर वैदी गणित के ये सूतर सी किया एक दो बात और कहना चाहता हूँ हम भारतवासियों ने दुनिया को और क्या-क्या दिया है सारी दुनिया को सबसे पहले बरफ बनाना हमने सिखाया अद्बुत देश है ये भारत यहां बरफ सबसे कम है लेकिन बरफ बनाना सबसे ज़्यादा हमी जानते है भारत में बरफ जहां है न वो कुल मिलाके दो चार राज्ये है एक तो जम्मू काश्मीर है एक तो हिमाचल प्रदेश है एक तो हमारा ये उत्तरा खंड है और थोड़ा बहुत उत्तर पूर्व के कुछ परदेश है चोटे जहां पर बरफ गिरती है ये बरफ प्रकरती की बनाई हुई है लेकिन हम भारतवासी इस बात का गर्व कर सकते है कि मनश्य की बनाई हुई सबसे पहली बरफ हमने दी है दुनिया को और उसकी तकनी की भी हमने बताई है पूरी दुनिया हमारे देश में एक महान राजा हुआ उसका नाम था हर्श वर्धन हर्श वर्धन के बारे में आप सबने पढ़ा है सुना है जानकरी आपको होगी हर्श वर्धन की दो तीन बाते मैं आप से कहना चाहता हूँ पहली बात यह है कि वो वैग्यानिक था और राजा हुआ सबसे बड़ी बात उसके बारे में जो दुनिया नहीं जानती वो ये कि वो खाली राजा नहीं था वो वैग्यानिक था और राजा हुआ और चक्रवर्ती समराट हुआ चक्रवर्ती समराट का मतलब आप समस्ते है भारत में चक्रवर्ती समराट कौन हो सकता है जो एक गाउं का राजा होता है उसको हमारे देश में कहा जाता है सरपंच जो दस गाउं का राजा होता है उसको कहा जाता है नायक जो सौ गाओं का राजा होता उसको कहते है सामन जो हजार गाओं का राजा होता उसको कहते है राजा फिर दस हजार गाओं का जो हो जाए राजा वो महाराजा फिर एक लाग गाओं का जो हो जाए वो समराठ और साथ लाग गाओं का जो राजा हो वो चक्रवरती समराथ और भारत में लगबग साथ लाग ही गाओं रहे तो हर्शवर्दन चक्रवरती समराथ था माने पूरे भारत का राजा था एक बात विग्यानिक था दूसरी बात और विग्यान की किस भाशा में उसको दक्षता थी कैमिस्टरी में रसाइन शास्त्र का बहुत बड़ा ग्याता था कैमिस्टरी उसको बहुत आती जब वो राजा बना उसकी बेटी बीमार हो गई और उसको बहुत तेज बुखार आया तो पहली बार उसने अपनी बेटी का बुखार उतारने के लिए बरफ बनवाई और उसका इस्तेमाल किया हर्ष चरित्रम करके एक पुस्तक लिखी गई हर्ष वर्धन के बारे और हर्ष चरित्रम में इसका विस्तार से वर्णन है कि राजा हर्शवर्दन अपनी बेटी का बुखार ठीक करने के लिए बर्फ का इस्तेमाल कर रहा है और वो बर्फ बनाने की पूरी तक्निकी है और राजा हर्शवर्दन का जो समय है ना वो छटवी शताबदी का है माने आज से लगबग पंद्रे सो साल पहले अंग्रेजों के यहां बर्फ पढ़ती है अमरीकियों के यहां बर्फ पढ़ती है फ्रांस में बर्फ पढ़ती है जर्मनी में बर्फ पढ़ती है लेकिन वो बर्फ बनाना अठारवी शताबदी तक नहीं जानते थे जिनके याँ बरफ पड़ती है वो बरफ बनाना नहीं जानते थे बरफ बनाने के लिए पानी को एक विशेश तापमान पे रखना पड़ता है और एक विशेश दबाव उसको देना पड़ता है एटमोस्फेरिक प्रेशर और टेमपरेचर दोनों को कंट्रोल करके ही बरफ बन सकती है बहुत जटिल प्रक्रिया है आसान काम नहीं है ये लेकिन हर्श वर्धन को ये मालूम था और उसने बरफ बनाना और बनवाना अपने राज्जे में शुरू किया था उस समय से भारत में बरफ बनाने की परंपरा बरफ हमारे यां बगवान के दोरा बहुत कम दी गई है लेकिन बनाना हमको दुनिया में सबसे पहले आया अब हमको ये इस्थापित कराना भी बाकी है कि सबसे पहले बरफ भारत में बनी अंग्रेज Ж Suppose बताते हैं कि उन्होंने सबसे पहले बर्फ अथारभी शताबदी में बनाई हमने उन से हजार साल पहले बर्फ बनाई सारी दुनिया को ये बर्फ बनने की टेक्नालोजी हमने दी है कागज बनाना पूरी दुनिया को भारत ने सिखाया कागज बनाना सबसे पहले भारत में शुरू हुआ हमारे भारत में एक घास होती है उसको सन कहते है और एक घास होती है उसको मूझ कहते है गाओं के लोग हैं उनको तो ये दोनों शब्दच्छे से समझ में आएंगे एक सन होती है और एक मूझ होती है मूज जो है ना बहुत तीकी होती है उंगली को काट सकती है और खुन निकाल सकती है सन वाली घास जो होती है वो थोड़ी नरम होती है उंगली को काटती वाटती नहीं और भारत के हर गाउं में इफरात में होती है और फोकट में होती है पूरवी भारत और मद्ध भारत में तो हर गाओं में होती है बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, जारखंड में, उड़ी सामें, आसाम में कोई गाओं नहीं जहां सन न हो मूझ न हो तो जिन इलाके में सन और मूझ सबसे ज़्यादा होती रही है इसी इलाके में सबसे पहले कागज बनना शुरू हुआ वो सन की घास से और मूझ की घास से हमने सबसे पहले कागज बनाया और सबसे पहला कागज बना के दुनिया को हमने दिया और वो कागज बनाने की तक्नीक आज से 2000 साल पुरानी और चीन के जो दस्तावेज है वहां से ये बात मुझे पता चली चीनियों के दस्तावेजों में ये लिखा हुआ है कि उन्होंने जो कागज बनाना सीखा वो भारत से सीखा तो उन्होंने जो कागज बनाना सीखा वो भारत से यहां से सीखा सन और मूझ की रसी से इसी तरह से दुनिया में सबसे पहली बैटरी बैटरी समझते हैं ड्राई सेल अंगरे जी मैं कहूँ तो शायद जल्दी समझ में ड्राई सेल बैटरी सबसे पहले भारत में बनी और ड्राई सेल बनाने की जो विधी है na जो आदनिक विग्यान ने भी सुईकार कर रखी है वो महरशी अगत्स से द्वारा दी गई विधी है महरशी अगत्स ने सबसे पहली ड्राइ सेल बनाई थी और उसका विस्तार से उनका वरनन है अगस्त सहिता में पूरा ड्राइ सेल बनाने की टेकनालोजी पूरी तकनीक उनोंने दी है और हम मेंसे कई लोगों ने उस तकनीक से बना के देखा है और ड्राइ सेल बनता है और हजारों वर्ष पहले की वो तकनीक है इसका माने क्या हुआ जो देश के वेग्यानिक और महर्शी ड्राई सेल बनाना जानते हों वो विद्यूत के बारे में भी जानते होंगे इलेक्ट सिटी के बारे में भी जानते होंगे करंट के बारे में भी जानते होंगे क्योंकि ड्राई सेल यही करता है current के flow के लिए ही हम उसका उप्योग करते हैं ये अलग बात है कि वो direct current है और आज की दुनिया में हम जो इस्तेमाल करते हैं वो alternative current है लेकिन direct current का सबसे पहले जानकारी दुनिया को हुई तो वो भारत में महर्शी अगत्स कोई है इसी तरह से दुनिया में सबसे पहला सिक्का कोईन जिसको हम कहते हैं वो भारत में बनाया और सारी दुनिया को सिक्का बनाना सिखाया ये जो सिंदु घाटी की सब्बिता का अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो आज से तीन साड़े तीन हजार साल पहले का इतिहास है उसमें सिक्के बनाने का बहुत विस्तार से वरनन है और सिक्के की ढलाई करने के लिए बहुत सारी फैक्टरियों की जानकरी इसी तरह से जस्ता बनाना जिंक सारी दुनिया को भारत में सिखाया हम से पहले कोई नहीं जानता था कि जस्ता कैसे बनता जिंक कैसे बनता और तेरवी शताबदी में भारत में एक पुस्तक लिखी गई उसका नाम था रस्रत्न समुच्च उस पुस्तक में जिंक बनाने का बहुत विस्तार से वरनन पारा बनाना सारी दुनिया को हमने सिखा है मरकरी जो सबसे मुश्किल है सबसे जटिल है वो पारा बनाने का चरक सहिता में बहुत विस्तार से वरनन है और रसरत में समुच्चे में भी बहुत विस्तार से वरनन और एक बहुत रोचक जानकरी दुनिया में सबसे पहले बारूद बना वो भारत में बस इस्तेमाल उसका हुआ फोल जड़ी चलाने ना यह रोचक बात है हमने बारूद बनाया सबसे पहले लेकिन उसका बं नहीं बनाया उसकी फोल जड़ी बनाई क्यों मारना नहीं है ना हम तो अहिंसा वाले लोग है ना बारूद से मार भी सकते है बम बना के किसी को ब्लास्ट कर सकते है लेकिन वही बारूद फुलजडी भी बनाता है वही बारूद वो चकरी भी बनाता है और वही बारूद से अनार बनता है तो हमने बारूद बनाया अनार के लिए, फुलजड़ी के लिए, चकरी के लिए, हमने बारूद में बनाया बम के लिए और दुनिया ने हमसे बारूद बनाना सीख लिया, तो उन्होंने फुलजड़ी नहीं बनाई, उन्होंने बम बनाया और दुरुभागेज है फिर हमको ही मारने के काम में उसको लाया और एक दो रोचक बाते कहता हूँ दुनिया का सबसे पहला करशी की बात थोड़ी कर लेता हूँ दुनिया में सबसे पहला जो उपकरण माना जाता है ना सबसे पहला उपकरण वो है पईया वील, चक्र, ये भारत में बना वील का इन्वेंशन, वील का आविशकार भारत में हुआ चक्र का आविशकार हमारे हैं हुआ उस पईयों को हमने बेलगाडी में लगाया और बेलगाडी को चलाया दूसरों ने उस पईयों को हवाई जाज में लगाया उसमें चलाया, पहिया तो एकी है, वो हुआई जाज में लगे या बेल गाडी में और फिर हमने दुनिया का सबसे पहला करशी उपकरन दिया, पूरी दुनिया को मालुम नहीं था उसके बारे में हल, खेत में जोतने वाला हल, एक फल वाला हल, दो फल वाला हल, तीन फल वाला हल, जिसको तिफारा कहते हैं, दुफारा कहते हैं, एक फारा कहते हैं, ये तीनों तरह के हल सबसे पहले भारत में बने और दुनिया ने हमसे खेती करना सीखा हल चलाकर, इसी तरह से हसिया है, हतो बारत में बने और सारी दुनिया में यहां से गई क्योंकि हजारों साल पहले क्रशी भारत से शुरू होई औो दूसरों ते फिर हमारी नकल करके क्रशी कर ना शुरू किया क्रशी में बीज बौने की एक खास पद्धिती होती है एक ही लाइन लाइन में बीज को बोना ये सारी विशेश पद्दिती मानी जाती है पूरी दुनिया में ये भारत नहीं दी है एक लाइन में बीज को बोना और पूरे खेत में कहीं से भी खड़े होकर देखो वो लाइन बिल्कुल सीधी दिखाई देगी उसके लिए उपकरन हमने बनाया जिसको अंग्रेजी में ड्रिल प्लाव कहते है वो ड्रिल पवित्र हम लोग कहते है वो सबसे पहले भारत में बना और सारी दुनिया ने उसकी नकल की फिर आप जानते हैं आप मेंसे जो किसानी करते हैं कि धान का बीज पहले रोपा जाता है फिर पौधा थोड़ा बड़ होता है उस पौधे को उखाड़ कर दूसरी जगे प्रत्यारोपित किया जाता है ये जो टेक्नीक है वो पूरी दुनिया को भारत ने सिखाई है धान के बीज को एक जगे बोना फिर उसको जड़ सहित उखाड़ कर दूसरी जगे प्रत्यारोपित कर देना ताकि उत्पाद धन, जदा मिले और खेट का नुकसान सबसे कम हो, ये पूरी दुनिया को भारत में सिखाया, धान लगाने की ये पद्दिती, और सारी दुनिया में धान इसी तरीके से लगाया जाता है, ये हैरानी की बात है, धुनिया के 155 देश धान का उतफदिन करते हैं, भारत की नकल कर के इसी पद्दती से वो धान का उत्पादन करते और एक महत्तु की बात कि सारी दुनिया को जानवरों के मल मूत्र से खाद और कीटना शक बनाना सबसे पहले भारत ने सिखाए गाई के गोबर से, भैस के गोबर से, बैल के गोबर से गाय के मूत्र से, बहल के मूत्र से, भैस के मूत्र से, क्या क्या कीट नाशक बन सकते हैं, कौन कोंसी खाद बन सकती है, ये सारी दुनिया को भारत ने सिखाई है. तो क्रशी में बहुत कुछ हमने दिया, तक्नीकी में हमने बहुत कुछ दिया, विग्यान में हमने बहुत कुछ दिया, और हम पराविद्या में चले जाएं, तो उसमें तो सब कुछ हमी ने दिया है पूरी दुनिया को, अध्यात्म है, धर्म है, संस्कृती है, सब्विता है भारत के बारे में एक रोचक जानकरी में देना चाहता हूँ आपको कि दुनिया के सारे धर्मों की जड़ भारत में है सारे धर्मों की जड़ भारत में है कोई देश ये नहीं कह सकता कि हमने ये धर्म अपने आशे शुरू किया क्योंकि मूल बात हमारे पास है तो सभी धर्मों का प्रादुर्भाव हमारे सिक्षा में से हुआ होगा, हमारी सब्विता संस्कृती में से हुआ होगा तो अगर पराविद्या में देखें, प्रचंड भंडार है जो भारत ने दिया है, इतना कुछ भारत ने दुनिया को दिया तो मैं आपसे बस एक ही निवेदन करना चाहताऊ हूं अन्त में, कि आप आज के इस व्याख्यान के बाद, अपने मन में कभी भी हीनता मताने दीजे, लगटा मताने दीजे, कोई आत्म-गलानी मताने दीजे, अब गर्व से कहिए गौरव से कहिए कि विमान का आविशकार हमने किया बर्फ का आविशकार हमने किया स्टील का आविशकार हमने किया खगोल शास्तर का सारा ग्यान दुनिया को हमने दिया गनित में नमबर सिस्टम हमने दिया वर्ग मूल दिया, घन्मूल दिया, वैदि-गनित के सूत्र दिये इतना कुछ दुनिया को हमने दे दिया है कि दुनिया हमारा सैकडों बारा भार व्यक्त करे निकल जानी चाहिए और आगे का एक कदम जो हमें उठाना है वो ये कि आज का व्याक्यान खाली व्याक्यान मात्र नहीं है भारत स्वाब इमान की मदद से हमें एक बहुत बड़ा विश्व व्यापी अभियान चलाना है अपनी खोज को अपने इन्वेंशन्स को दुनिया भर के सामने इस्थापित करने के लिए और पुरानी की गई गलती को ठीक करने के लिए जो एतिहासिक रूप से भूल हो गई आप सभी इस अभियान में लगेंगे मेरा विश्वास है अपने मन से हीन भावना निकालेंगे दूसरों के मन से भी निकालने का प्रयास करेंगे इश्वार हमें जरूर मदद करेंगे ऐसी शुप कामनाओं के साथ बहुत आभार बहुत धन्यवाद दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूले